अरे कृष्णा अरे प्रेश्णा गोग तो सभी भक्तों को हमारे आज के सत्र में हर्दी कभिनंदन और सुस्वागतम हमारे आज के भागवक वत्तम तथा में ते अरे कृष्णा अरे विश्णा अरे कृष्णा अरे इसलया विश्णात मंडल पर उसना अर्फ हूं राकेस राय पर आजिक डिवा मताजि एसे पर ू. कामन ढहली पर वो though60 3 मघ भागवतम के सुता न चाहिए परण फाभध Joe जया हुमेल करते हैं मंगला चरं़ से अश्लिमा भावदक कथा को किसी दी चुछ को सुरू करने से पछले मंगला चर्णा चाहिए कि हां नारायनम नमस्कृत्तम बाले अमनम भगवतिवास्त अमनम भगवतिवास्त देवाया नारायनम नमस्कृत्तम नारायनम नमस्कृत्त्तम बाले अमनम भगवतिवास्त लिए अरफटिंजी आचाम सतो जय मुदि रैट पिर्ण नताम सकता कृष्णा प्रणवाताम स्वापील प्रीष्णा उन्नस्रवना किड़तना पुर्दान्तस्तो यवद्रानी विदूनोति सुष्चताम नष्टप्रायेश्वद्रेश्व नित्तम भागवतसे बया नित्तम भागवतसे बया आगवादा उत्तमस्टों के आगवादा उत्तमस्टों के भख्तिर भवति नष्टिके भवति नष्टिके ओम अज्यानति रदिश्टा तसमे स्री गुरुवे नमा स्ट्री चैतन्य मनोधिस्टम स्ट्री चैतन्य मनोधिस्टम श्थापितं जेन भूतले यथापितं जेना ना दले स्याम रूपा कदामें हम तदाती सपधांतिकं तदाती सपधांतिकं बंदे हम स्री गुरू स्री जुता पदकमलं स्री गुरून बश्न वांक्ष्चा स्री रूपां साग्र जातं स्री गुरून बश्न वांक्ष्चा स्री गुरून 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 वांक्ष्चा स्री तनुटों युख डाय। दीन बंधु जगत्पते लें। गोपिषा गोपिछा कंता गोपिधा कंता, राधा कंता नमस्थ तते। राधा पांटा नम्राव मेर्व तप्तकांचा गौरांगे राधे बिन्दा बनिश्षरे राधे बिन्दा बनिश्षरे भृषभानू सुते देवे रिषबानी के वदके बहें, प्रणमामीहरी ठ्रिवानु के महांशा आपत रुभाष्या, प्रणमामीहरीप्रिवानु तुनद्धु BILL आपत ओ आपत प्रणमामामीहरी आपत रुभाष्या… पतिनाना नचारे मक्रावने जो वाष्ण वेगो नमा नमा श्री कृष्णा चैतन्ना श्री कृष्णा चैतन्ना रभु नित्तानंदा प्रभु नित्तानंदा श्री अद्वाइत गदाधा श्री वाष्णी गोर्भक्त विंदा श्री वाष्णी गोर्भक्त विंदा श्री वाष्णी गोर्भक्त विंदा कृष्णा, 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 कृ नाहास बॉच्छर शेजलां ९ॉ छएगान थारस्तिस्त भागवत 'Mहापुरान की? वान की जागत गुरसला २परहुकवाद की 57 ु उत्मधूपर माननन दे हं क्या है ? । को ङूट हुट हुटा रहते एक बक्त , आfund ते taper कि चलिए अभी हम लोग सुरू करते हैं आज का हमारा प्रोग्राम स्रीमत भागवद कथा का अज का स्लोक नंबर कितना है लिए लेकिन उनको साउंड नहीं आ पा रहा है तो आसा सिस्टम बता देने से जोएन कर लेंगे प्रियंका कुमारी तो सुन भी नहीं पा रहे हमारे आवाज को प्रियंका माताज सुन भी नहीं पा रहे है आप पार्सनली अगर इसका नंबर है तो अगर फॉन करके बोल सकते हैं तो सुन नहीं पा रहे है किसी दी हमारा आवाज तो चलिए हम लोग कल जितना कुछ चर्चा किये थे थोड़ा कुछ डिस्क्रिप्सिन ले लेते हैं वक्तों का जितना कुछ सम्रण हो आज सुरू करेंगे कल जो कुछ अथा हुआ है गीता माताजी बोलेंगे पहले कल क्या क्या हमारा चर्चा हुआ हरे कृष्णा सभी को अब तबी का सार्थ वह है कि हम कृष्ण के कृष्ण के शरण में जाए हर्च जो भी हम पढ़ते हैं सबके सार यही रहता है कि हमको श्रेश्ण के शरण ग्रहन करना है तो पहले भागवतम किसको पढ़ना चाहिए तुर भागवतम किसको पढ़ना चाहिए वागवतम उनको पढ़ना चाहिए जो वह बंदन से छुटना से आ और भाग्वतन को प्रणाम क्यों करना चाहिए था भागवतन को प्रणाम इसलिए करना चाहिए क्योंकि सुर्य के समान प्रकाश है और बोले आत्मा कबसे इस जगत में है तो आत्मा जो है इस रिष्टी से पहले से अपने यहां विद्यान है आत्मा तो अनाधिकाल से इस रिष्टी में है लेकिन इंड्रेत्रिप्ति के कारण भगवान का बात को हम ना कारते हैं एक्सांपल में आपने पिता बेटा का बताए थे कुवा का बताए थे और जीवन में संगर्ष आता है संगर्ष से उठना है तो हमको क्या करना चाहिए जीवन में जो संगर्ष है जो दुख हमारे दैनिक जीवन में आ रहे हैं तो उससे उठना है तो हमको क्या करना चाहिए तो हमको वेदों का पुराण तथा पुरानों को अध्यन करना चाहिए भगवान के शरंग्रहन करना चा मतलब पुरान जो है कहानिया है जक्तिगत उताहरन देख के बताते हैं परंतु वेद जो है वो ज्ञान जैसे एक्साम्पल आपने पानी छे लिए छे गलास तुमको एक दिन पीना है वो ज्ञान है लेकिन पुरान में उसको क्या बताएंगे अगर नहीं पीएंगे तो तुम अब बोले इस संसार अच्छा नहीं है यहां इसलिए हम लोगों भक्ति करके यह से निकल जाना चाहिए इस संसार क्या है करके ज्यादा से ज्यादा लोग जो शास्त्र में बढ़ता है थे वो था संसार एक अंधकूप है एक बात्रूम है शौचालय है और धावानल है देल कारागर है कि यह ओ आर बाहिए वार अफ्म हम सकते है फियिया फिर各 भार्मसत्य को श्यारी टाल सबस्त्य है क्रिश्थ्थ तेए डिधर्त ऐतन जी संसे आँख श्रूम सब्स्तिं पार श्ञल करिश्थ श्रवरे अंत्रंग स्वामी यह कृष्ण हमारे मित्र एकृत नको उसको माधूरिय प्रेम के हिसाब से भी देख सकते हैं तो अपना अंतरंग स्वामी है कृष्ण यह है परम सत्य अगर इसको पूड तुष्टी चाहिए हम लोगों तो हमको क्या करना है भागवतम जैसे भागवत में कृष्ण के संबंध में कृष्ण के प्रश्णोतर के विशे में हम लोगों को एक दूसरे से बातचीत करना चाहिए ना कि फिल्म का बात करें या प्रेस में जैसे विज् दिखवादी नहीं सिर्फ सी सिर्फ हम क्रिष्ण के बारे में बात रश्णोतर करेंगे तो इस दिविसाहित्य को पढ़ना और श्रवन मात्र से पूर्ण तुष्टी मिलती है भागवतम का और हमको मिल भी रही है हमारे घर का बाता हुआ है हरे कृष्णा बहुत सुंदर बताए माता जी पुरा कल का सार बताएं इसके बाद बोलेंगे कॉमल ढाली पुर्ण कृष्णा दान्डवर्पडाम स्विपर्ण कालका जो विचाथा जिसे हाँ ये भागवतम को पठाको शुकन सिया सुने सिया पढ़ने से पहिंदे कि अले हम सबीको नरण नरण भगवान और सरस्वति माता और हमारे जो बुरुदेब रहता है आचार जलत रहता है उन सबीको प्रणाम करना चाहिए और भागवतम को भीन और जाए चीजों से प्लुना की गई है जैसे आहे रसी है सुर्य है ऐसे बहुत कुस का बुस के शाद आपका तुलना की गई है तो जो एछ संग सार को जैसे कुई जैसे बोला गया है तो उस कुई से हम जैसे पापियों को मेरे जैसे पापियों को आगार उपर उठना है कुई से उपर उठना है तो हमको भाग बतम का सहारा लेना पढ़ाइगा और जैसे गीता माता जीने बोली भागवद गीता माता जीने बोली कि अगार हमको भागवद हम जाना है तो भागवान के साथ हमारा एक समंध जोरना है सहे कुछ भी हो या बंदू हो सकता है मित्र हो सकता है या पूत्र पीता कुछ भी हो एक समंध जोर ना जोरी है तो उस समान को जोर कर हम जल्द से जल्द भगवान के भगबत धाम को हम प्राप्त कर सकते हैं और भी बहुत कुछ है बाकी जिए भग तलब है वो बताएंगे देखें मैं इतना से मही विराम देता हूं कि अभी हमारे विश्वनात मंदल प्रभु जी बताएंगे कल के क्लास का कुछ शारांस अरे कृष्ण प्रभु अरे कृष्ण प्रभु काल का जो चार नंबर स्लोक बताए थे यह सब लोगों के अपना प्रणोती निवेदन कर रहा है यह सब लोगों को प्रणाम कर रहा है कि अपना गुरुदेव यह नारायन को सर्वस्यस्त नरो जो नरो नारायन रुपी जो भागवत अपटर है बिध्या देवी जो सरश्यक्ति देवी है उसको और व्यास देव को असवर्णोती जना आए इस वैसे अपना प्रणम जनाया हो इसका इसमेसे यह पुरान वेद सबसे वेद है में हमारे ज्यान का भंदार है वेद को ज्यान वोलते थे सुने-स लिए शूटी बोलते थे लेकिन यह शब नहया है है। यह जीतना भी पुरान हमारा है यह सब पुरान का सार है भागवतम। यह भागवतम वह हमको नित्य सुनना है। हटा हम लोग भूल चुके हम कौन है हमारा काम क्या है इंद्रियो इतिकति का कारण से हम लोग अपना परिचव भूल गए हैं।idhat नहां से आए हैं हम परमात्म हम अईकात्म हों यह सब हम लोग भूल गए हैं यह भागत तुनने पढ़नेसे यह सब वह रज्ञान आएगा आएका बाद हम लोग भगवध धाम में जा सेके यह चारद नंबर श्लोप अभी पांच नंबर श्लोप में कुए इसमें घागबतम चेक परम सथ्य है यह बात अब आया और रिशिगं जो प्रस्ण कि यह थे प्रस्ण एचे प्रस्ण उत्तम प्रस्ण घाब कर्शन का बारे है धी कर्शेट के शुट कलिए य़ए इस लिए प्रस्ण है सब थीक एसम प्रसन का उत्वर्त इस प्रसंव का क्वसमुए तो इसलिए उसकाभी उसने प्रसंगा है इस लिए उसका भी उसने प्रसंग चाथ्य क्या है इस समय की आप अपकाल एक चीज बताया था, वो इसना कहानी बता नहीं है, मुझे, प्रित्थु महराज का ये कहानी आप में बताया था, वो खज्द समगरी का क्या बोले, तो प्रिति भी वो सब ठिपा दिये थे, बाद में उसको वो सब उस समय क्या हो रहा था, मतलब ये जो इस प्रिति है, और प्रोभू, है? ठीक है, बहुत संदर प्रवजी, बहुत संदर एक्स्प्रेंसिंट की है, चलिए, और इसके बाद बताएंगे विभा माता जी, कल के क्लास का कुछ, तो तत्रम, आरे कृष्णा, वी सकजी बतांगे की की है, तो कल का परासंग हमारा यह ही था, तो अब तो सारा चीज का आप तो ही है कि भगवान का स्रड़ में जाना चाहिए, जो भगवान हमार अच्छे है, श्वर्वस जुपते, सरुसमर्थ, सरुसक्ती साली है, इना उनके हम कुछ नहीं कर सकते हैं, और हम मनुस्य हैं कि इस अंसार में आ करके इंद्र वत्रिप्ती में लगे रहते हैं, तो इस परकार से इंद्रे तृप्ती के लिए जो प्रेकृति का टीन गून है, रजोगून, तमोगून, सतोगून, उसका जिस जो रजोगून में राते हैं, और आशी थाट पाट जला एसवारामता जीवन देते हैं, तमोगून में बेक्ती अन्धकार्माय में राता है, जो स सतोगून में जाता है, वो प्रेकृ्ष्ट की प्राप्ती की ओर बढ़ता है, उसके जीवन में भगवान की प्राप्ती के सिवाए और बुछ नहीं हो सकता है, तो जो सतोगून बढ़ता है, जो सतोगून में जाता है, उसका एक धें रहता है भगवान की प्राप्ती, तो प्राप्ति के लिए जैसे कि कल आपने बताया कि हमें भगवान से पोई ही एक रिस्ता होना चाहिए जाहे हो पुत्र का हो पती का हो बेटा का हो जो भी रिस्ता हमको अच्छा लगे ओ रिस्ता भगवान से हमें जोड़ना चाहिए और उस रिस्ता से क्या होगा कि हमें भगव प्रिती होगी, तो भगवान जयते गोपियां भगवान से पेम करती थी उनके विना एक पल भी नहीं रश्घ questo कि नहीं रश्टी थी तो वह रिस्ता जो कल आपने बताया उचेल अजया है कि बिना भगवान से हम लोग किसी के साथ ने जाते हैं, तो बिना रिस्ता का नहीं रखते हैं, हरे किसी से एक रिस्ता है, जो कि उस रिस्ते को निभाते हुए, हम उसे तेम करते हैं, जो भगवान से भी हम लोगों को एक रिस्ता होने चाहिए, तो भगवान से भी हम लोगों शरुष्टती मान है, सभी ऐस्थखरू से जुगते हैं, सब इसके आनंदे सोरूष नहीं. तो तो जो भगवान का रिस्ता के बारे में जो हुआ, हम लोग जानते थे, लेकिन किसी चीज पर अमल ने करते हैं. एक बहुज आरब्यातिय बहुत कुछ जानते हैं लेकिन उस पर अमल ने करतें तो कलका ये परसंग है आपका जो इस पर अपने परकास डाला कि भगवान से रिस्टा जिरूर होना चाली है बिना रिस्ता का हम लोग भगवान को जान ने पाएंगे, पहचान ने पाएंगे, और बिना रिस्ता का हम लोग भगवान से प्रेम ने होगा, इस तरह से गोपिया, हमारे भगवान से प्रेम के थी, तो इस भावज आगर से निचलने के लिए भगवान के लिए भगवान की भागवार्ण तर्षा स्रावण करने का मतलब है कि भागवान की शेणागती को ग्रह इकरना हुआ। कि बहुत सुन्दर माता जी अभी हमारे बीच में आसिस प्रभु जी कल का क्लास का कुछ सारांग से बताएंगे हम सब वक्तों को सब्सक्राइब करना चाहिए और जो भी प्रशन होते हैं कृष्ण से संबंदिक होने चाहिए उससे क्या होता है कि हर्दा में पर हर्दा को पर्मनेंटली तुष्टी मिलती है मतलब टेंपरोरी नहीं पर्मनेंटली जो की इस्थाई रहती है भूँछ सुन्दर प्रभुजी और कुछ पॉइंट कि नंद की सोरी माता जी आप कुछ बोलेंगे अरे कुछना तो चलिए अभी हम लोग आज का हमारा जो कि स्लोक है उसके चर्चा करेंगे अभी मेरे पीछे पीछे सभी बोलेंगे सवे पुंशा परो धर्मा सावे पुंशा परो धर्मा यतो भप्ती रधोक्षजे यतो भप्ती रधोक्षजे अहे तुक्या प्रती हता अहे तुक्ता प्रतिहता जजात्मासू प्रसिधते यतो प्रसिधते सवे पुंशा परो धर्मा सवे पुंशा परो धर्मा यतो भप्ती रधोक्षजे आहे तुक अप्रतिहता आहे तुक अप्रतिहता जाजात्माशो प्रसीदते जाजात्माशो प्रसीदते सभी रखत गान बोले एक के कर दो सभी रखत्माशो प्रसीदते आहे तुक अप्रतिहता जाजात्माशो प्रसीदते जाजात्माशो प्रसीदते अवाय कुशाम परोधनर्मों तईवाय कुचाम परोधनर्मों ये तोभार इते दोख्षा जे अधोख्षा जे यायातमासु प्रसेदती सावय पुनसा परोधर्मो सावय पुनसा परोधर्मो यतो भक्तिर दोक्षजे यतो भक्तिर दोक्षजे आःत्यू क्या प्रतिहता यतो भक्तिर अधर्मो यायातमासु प्रसीदती यायातमासु प्रसीदती वैए दो भगती रखोषी रघकती हता अहै वेकर प्रापनी हता ये आत्मा सुप्रसीदती ये आत्मा सुप्रसीदती अरे किष्णा सब का हो गया सबी वक्तों का हो गया पढ़ना हो गया असिस पर वो तो अनुमाद पढ़िये संपूर मानवता के लिए धर्म वही है जिसके द्वारा सारे मनुष्य जिव्य भगवान की प्रेमा भक्ती प्राप्त कर सकें ऐसी भक्ती अकारण तथा अखंड होनी चाहिए जिससे आत्मा पूर्ण रूप से तुष्ट हो सके इस कथन के द्वारा इस कथन के द्वारा श्री शूत गोस्वामी नैमी सारण के रिश्यों के प्रथम प्रश्न का उत्तर देते हैं रिश्यों ने शूत जी से अनुरोध किया था कि वह समस्त्र प्रमाडिक सास्त्रों का सार प्रस्तुत करें जिससे पतित आत्माय या जन समान ने उसे सरलता से ग्रहड कर सके। वेदों में मनुष्य के लिए दो प्रकार की बृत्यां बताई गई हैं। एक प्रभित्ती मार्ग है या इंद्रिय भोग का मार्ग कहलाती है। और दूसरी निबृत्ती मार्ग या त्याग का मार्ग कहला अवस्था है वास्त्पिक जीवन तो ब्रह्म भूत अवस्था अर्थात अध्यात्मिक आस्तित्व है जहां जीवन सनातन आनंद में तथा ज्ञान से परिपून है भौतिक जीवन नाश्वान कि मोहपूर तथा कस्टमें है इसमें सुख तो है यहां केवल कस्टों से चुटकारा पाने का व्र्थ प्रयास मात्र है और कश्टों का छड़िक नाश्ट मिथ्या ही सुख कहलाता है अतह बढ़ते जानेवाले वातिक भोग का मार्ग नाश्वान है नाश्वान कस्टमें आनंद में एवं ज्ञान से परिपूर जीवन की और अग्रसक करती है जब इसमें निक्रिष्ट गुड मिल जाते हैं तो यह कभी-कभी दूशित हो जाती है उधारणार्थ भौतिक लाव के लिए की गई भक्ति में सेवा प्रगति सीलनी भृत मार्ग में बाधक है इस से केवल रोग के लचन बढ़ते हैं और उसकी अवधीर भी बढ़ जाती है अतर भगवत भक्ति शुद्ध होनी चाहिए अर्थात उसमें भौतिक सुखोप भोग की रंच मात्र कामना नहीं रहनी चाहिए अतर मनुष्ट को चाहिए कि व्रथा की कामना सकाम कर्व तथा द होगा हमने जानमुच कर जकार कि धर्म को व्रित्थी कहा है क्योंकि धर्म शब्द का मूलर्ट है वह जो किसी के अस्तितु को prevailet रहता है समाले रखता है對吧 जीवन के अस्तित्व इसी बात पर निर्भर है कि वह अपने कार्यों को भगवान कृष्ण के साथ अपने शनातन संबंध में शमन्वित करें कृष्ण समस्त जीवों के मध्यवर्ती घुरी हैं और वे अन्य समस्त जीवों अत्वा शाश्वत रूपों में सर्वाकर्शक्त सर्वाकर्शक्त प्रतेक एवं समस्त जीवों का दिव्य जगत में एक शाश्वत होता है और कृष्ण उन सबों के लिए परम आकर्शक्त है कृष्ण परमपूर्ण है और अन्य सभी उनके अंस प्रत्यंश हैं इनमें सेवक तथा शेव्य का इसे से मनुष्य को क्रम सहर वास्तविक जीवन का संकेत प्राप्थो सकेगा और उसकि का आनंद पूर्ण तुष्टी का आनंद मिलेगा तो सभी भक्तगन मेरे पीछे पीछे थोड़ा सवनुबाद को दोगराएंगे संपूर्ण मानवता के लिए परम विट्ति धर्म वही है श्रीप बुलिए संपूर्ण मानवता के लिए परम विट्ति धर्म वही है जिसके द्वारा सारे मनुश्य दिव्भ भगवान की प्रेमा वक्ति प्राप्त कर सके एसी भक्ति अकारं तथा अखंड होनी चाहिए जिससे आत्मा पूर्ण रुप से तुष्ट हो सके तो यहां पर शूद गोष्टा मी भागवताम इस्टाट किये आज के पहला स्लोक से जो पहले जो परशन किया गया था कि नेमिसारण्य के जो रिशी गान नेमिसारण्य के रिशी मुनी उपस्थित समस्त आठाशी अजार रिशी मुनियों को बता रहे कि धर्म क्या है या भक्ति क्या है बलकि भक्ति ऐसा होना चाहिए जो अखंड हो मतलब ऐसा भक्ति किसी भी अवस्ता में रूपना नहीं चाहिए जिसे कल अम लोग उदाहरं दियते प्रुपत का लेक्चर में कि जर्मन में जब युद्ध हुआ था तो सभी ख्रिश्चन चर्च में जाके क्या बोल रहे है कि मेरा पति घर आ जाए मेरा भाईया घर आ जाए लेकि जब नहीं आये सभी जुद्ध में नास्तिक बन गया तो बोले कि फाक्ति इस तरह नहीं होना चाहिए भगवान तुम्हारा दस नहीं भगवान तुम्हारे नोकर नहीं कि तुम जब मांगो जो चीज मांगो ओडर वाइस उप्लाइर नहीं में बलकि तुम्हें लगना चाहिए तो इस परकार बताया गया कि अखंड होना चाहिए क्या चीज अखंड होना चाहिए भक्ति जिससे आत्मा पूर्णा रुप से तुष्टा हो चाहिए चाहिए जुद्ध चेत्र से लोटकर आये या ना आये जो भी हो कृष्टा की भक्ति अक्षंड होना चाहिए तो बास्तविक प्रेम है तो वास्तविक भक्ती है किसी को सम्मान देने का मतलब जैसे भगवान रामचंद्र ने सम्मान दिया था अपने पिता को यह आपको बन जाना है तो माता कोई कि बात को मान देए ठीक है माता भगवान रामचंदर बोल शक्ते आरे मेरा पिताजी आपको बरदान दिये थे मैं क्यों भगूं मैं क्यों 14 बर्स बन बाज जाओं लेकिन भगवान इसा नहीं किया कि समान दियमा को उसी परकार भगवान की भग्ति हम सब को केसे होना चाहिए अखंड किसी भी अवस्ता में तूपना नहीं चाहिए यही है वास्त्रिक धर्म संपुर्ण मानवत्ता के लिए परम भृत्ति मतलब परम धर्म होई है क्या परम धर्म है कि जिसके द्वारा जो इच्छा तो हडी लिए भगवान हमें you are in your prophets अंगे रोकषाए उनकी चाह था हमारा करता को है ऑस्टि फ्रम की होटा जो है कर täna कर्न मतलब क्या है किमियर तीरूपती वाला जी में जाके यह करूंगा तो मुझे बजिनेश में प्रोग्रती आंसा ना चाहिए मतलब अकारण आप मुझे दे बालाज जी यार न दे मैं आपकी भ़क्ति करूंगा तो यहां पे सिला प्रहुपा तातपरजय में क्या लिखे कि इस कथन के द्वारा सिला सुद्वश्ण में नेमिसारणने के रिशियों के पर्थम पर्षन का उप्तर देते पर्थम पर्षन क्या था कि संपूर्न मानपता के लिए धर्म क्या है सभी तो नौन टाउन क्या रखे है पर्षन जो छे पर्षन किये थे रिशिगन तो पहला पर्षन का उत्तर देरेगी संपूर्न मानपता के लिए धर्म क्या है बास्तरिक धर्म तो रिशियों ने तो जनसामाइन नों से सरलता से गरहन कर सके तो बेदों में मनुष्ट्र के लिए दो बरकार के वित्तियां ब्रित्तियां बताई गई क्या ब्रित्ति एक है प्रवित्ति मार्ग या इंद्रिय भोग का मार्ग कहलाती है और दुसरी निब्रित्त मार्ग या अपका त्याग का मार्ग कहलाती है तो पहले हम लोग को जानना है कि निब्रित्ति मार्ग और प्रवित्ति मार्ग कि ब्रह्मचारी जिवन में आना है वानप्रस्तव के बाद वानप्रस्तव होगा बानप्रस्ती के बाद वह उसन्नास लेगा यह प्रवित्ति मार्ग और निब्रित्ति मार्ग का अर्थ होता है वो ब्रह्मचारी से डाइरेट सन्यास में जाएंगे ग्रियस्त लाइक में परवेस नहीं करेगा उसे कहा जाता है निब्रित्ति मार्ग तो जो ब्रह्मचारी आश्रम जोर्ण करता है जो ब्रह्मचारी रह ना है सन्नास तो तब होगा हमारा निष्ट्ति fremwe तो यहां पे शास्तर में क्या बताया गया है déjà तो परकार के मार्ग है एक प्रण्विध्ति मार्ग मतलब मतलब इंद्रियो भोग मतलब लोगो यहां पर समझना है प्रहुपत क्या बोल रहे हैं कि जो भूग का जो मार्ग है वो निक्रिष्ट है और परमकारण के है तो मतलब भगवान की इच्छा के तो जो नीब्रित्ति का मार्ग है वो शृष्ट है तो अभी कोई प्रस्णा कर सकता कि प्रभु जी हम सब तो अभी गिरियस्त जंजाल में फंस गए के से अभी निवित्य मार्ग में आ सकते हैं तो इसलिए रूप वेश्वामी भाक्तिरे सामें चिंदों में बताये हैं कि जुप तो बैराइगा नंदक्रिसोरी माताजी आप अपना अन्यूट किजिए माता बार बार हम आपक अब आपका क्या काम है कि घर में ही रहते हुए आपको सेंटर पॉइंट कृइंट कृष्ण भक्ति का बनाना है कृष्ण को अपने केंद्रु बिंगों में रखकर अपनी भक्ति को संचालने करना यही है वास्तरी के निवित्ति मार्ग तो हम लोग समझ गए प्रवित्ति यह निवित्ति क्या है और जो निक्रिष्ण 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 नंदकिषर माता जी भब तो हम लोग यहाँ पर समझ रहे हैं कि इन देश्टि मार्ग निक्रिष्टि मार्ग और प्रवित्ति मार्ग की प्रविप्ति मतलब हम लोग संभिए भोग ने विद्टि मतलब त्याग का प्रविक आर्थ होता है त्याग yakka मार्ग होनी औरlungen कती है मेरिस त्सक् была कि सब 2007 में की शाष्टर की शब्दों को चीरह Alors भाइतिक जीवन जो है वास्तरिक जीवन की रूबनावस्ता जीव मतलब हम सबात्मा है तो आत्मा होने के ना पर हमारा जो और जीरीम वहां पर रहना लिखा है किन्तु हम लोग भाइतिक जीवन को जब कि अपनाए हैं जिसके कारण हमारे जो बास्तरिक जीवन भागवत धाम का उसके रूगनावस्ता है नहीं रहता है तो तुसी करकर हम लोग जी जीवन को जी रहा है इसे क्या कहा जाता है रूपात ऑब कि रूगनावस्त And कि इव बावारे कौन मौस्ट वनिगे भुष्ट कुम ना प्रभू मैं बनाराम बनाराम ना प्रभू मैं बनाराम बनाराम सब्सक्राइब कर सकते मैं बस बना रहा है तो लोग देखें की कि मालाक जीवन क्या है एक भैथ जीवन जो के रुगन वस्ता है दूसरा जो बास्तों जीन है वह ब्रह्मभुत अवस्ता मतलब अज़्धात्मिक जीवन जहां का जीवन सनातन आंद मैं यंद्येonen से पर है तो भाईतिक जीवन नासवान मोहपूर्ण तथा कस्ठम आई हम लोग को एक चीज शमझना है भाईतिक जी वन क्या है का मोह माई कस्ठ पूर्णै चीज हम लोग को ना समेब के इसमें सुप्ट ही नहीं यहां की बल कस्ठों से छुटकारा पाने का बेड़तों परियास नाफ्त रगा और कष्टों का च्छनिक नास मित्था ही सुख कर लाता है जैसे चैतलने चरिता मित में बर्न ने सुख क्या है जैसे मान लीजिए उदाहर्न शरूप पहले प्राचीन काल में क्या होता था राजा महराज जब कोई कैदी या मुझलिन को केसे सजा देते थे कि पहार के उपर से एक रसी से उसको बांध कर नदी के निचे उसको मतलब सर को निचे पांग को उपर उसको टांग के निचे दिया जाता था पानी के अंदर जैसे पान ताकि मर न जाए जिसके कारण उसको उठा देते उसको उठाते फिर उसको रात मिलता था अच्छा जो भी अभी सांगती मिला एक दो मिनिट के बाद फीर से उसको पाणी के अंदर डुबाया जाता था कि आराम कि इतना सुन्दर सुख तो सिल प्रहुपास बोले कि सुख का मतलब यह हम लोग को यहां पर कर्ष्टों से छुटकारा पाने का बेड़ता परियास मात रहे और कर्ष्टों का छनिक नास मित्था ही सुख कहलाता है तो अतर बढ़ते जाने वाले भाईति गोग का मार्ग नासवान कर्ष्टमाइं तो महोपूर्णा होने के कारण निक्रिष्टा क्या है निक्रिष्टा तो किन्तु भागवद भक्ति स्रेष्ट धर्म का लाती है क्योंकि वो मनुष्य को सनातन आनंदमाई एबंग ज्यान से परिपुन्ने जिमन के और अग्रसर करती है यह भक्ति क्या करती है हम सब जिस पत को गरहन की है भागवद कथा सर्वन कर रहे हरी नाम की माला जप रह है जिसके द्वारा जिस प्रोसेस में हम लोग को क्या होगा एक सनातन मतलब हमेशा के लिए आनंदमाई एबंग ज्यान से परिपुर्ण जीवन मिलेगा जब इसमें निक्रिष्ट गुन मिल जाते है तो यह कभी-कभी दूसित हो जाती है उदारनर उदाहरनर था कि भरतिक द्वारा जाते हैं कि यह जो हम लोग भक्ति घरन किये अभी वोत आरहिए जो देवी देवकां के भक्त होते हैं वो तो बहुत भनी उसको बहुत कुछ मिलता है लेकिन मैं क्रिष्टन भक्त होगत हो गरीब कि उसको पता नहीं कि भगवान उनके लिए जो भी किये वह सबसे बेस्ट पार्फेक्ट कि उनको पता है यह मूर्ख है इनको भी धान पुन्न दे देंगे ज्यादा कुछ करोड़ों अर्ब रुपिया देंगे तो यह अंधा हो जाएंगे लचमी का अपरा लुका ऑल्लू 2 दिशन ही करते हैं और दिन में देरmpit उसी परकार जब हम सब करें घ्रां आज से घ्रके ह infinite बाया है तॉत है तो क्या होगा हम लो अंधे बन जाएंगे। क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए और भगवान नहीं देवताओं का भक्त होता तो तुम्हारे पास क्वालिटी हो या ना हो तुमको भगवान देदेंगे दन मतलब देवता धन देदेंगे चाहें आपका कुछ भी हो जाए इस लिए हमारा परम पिता है वो जानते हैं हमारे लिए कौन सा स्रेश्ट कर होगा तो इसलिए हमारा जो कर्तव होना चाहिए कि भगवान जैसा भी हम लोग को रखे उसी के अनुसार जीवन जापन अनुकुल रूप से करना है तो इसलिए यहां पर बताए कि उधानत भाइतिक लाब मतलब धान जन भाइतिक लाब के ल ले लेता है एसे भोग से क्यावल रोग रोग के लक्षन बढ़ते हैं और उसकी अवधी बढ़ जाती है तो भागवद भक्ति क्या होनी चाहिए सुद्ध किसी भी तरह का कुछ कामना नहीं होना चाहिए कि प्रभु जाबत मुझे इतना नहीं दिया उनको इतना दिया मु अब मुझे नहीं चाहिए लेकिन हम लोग मूर्ख है इसलिए हाँ पर वो मुझे काच का टुकड़ाई चाहिए इसलिए क्या वो तो प्रभुपात इसको सुद्ध होना चाहिए अथ्वा इसके बाद क्या होता है कि अर्था जिसमें भाइतिक उप्रभुप की रंच मात्र कामना नहीं जाएना चाहिए अत्र मनुष्यों को चाहिए कि बिढ़धा की कामना सकाम कर्म तथा दार्शनिक तरक वितरक से रही भगवद भक्ति रूपी उच्च्य कोटी की बित्ति को स सुप्रीम सबसे उपर है उच्च्य कोटी जैसे दार्शनिक तरक भी तरक सकाम कर्म मतलब यह करना दान धर्म करके कुछ पुन्न अदा करना था कि भगवान मुझे ज्यादा धन दे बिढ़धा की कामना यह सबसे रहीत होकर क्या करना है भगवद भक्ति का पतपनाना उच कुछ कोटी की बृत्ति को सिकार करें इसी से उनकी सेवा में साथ सत्ता संतोष प्राप्त होगे जो संतोष सब्दा है संतोष मतलब सैटिस्फेक्शन आनंद कि हमारे पास करोड़ों करोड़ों अर्वों रूपया भी रहेंगे ना किसी ने किसी कारण बस जो तिरताप है वह हमें दुख देंगे लेकिन अगर हम लोग भागवत भक्ति रूपी अगर कि साधन को अपनाएंगे तो सास्सत सांती प्राप्त होगा तो हमने जान बुचकर धर्म को बिढ़ती कहा है कि धर्म सब्द का मूल अर्त है वह जो किसी के अस्तित को संभाले रगता है हमारा तो असुनक है अस्तित तो धर्म का सब्द धर्म सब्द को संभालीरगा धर्म के कारण ही हम लोग को भगवत दाम में रहेंगे अधर्म द डाम क्रिशनों के साथ अपने सानातन संबनत्र अब फोर्ट यह संबन्त करता है कुछ संबन्द को जोड़ने के लिए यह सब सास्तर गंठों का सरबन करके उसको यह चेपना मिलेगी गुरु महारत जब उसे दिख्चा देंगे गुरु देव जब उनको वह दिभब ग्यान परदान करेंगे तब उनको संबंध क्या संबंध ग्यान उनको प्राप्ट होगा तो कृष्णा समस्त जीवों के सब्सक्राइब करने की चंपता है तो पड्टेक एवं समस्त जीवों का दिव्ब जगत में सास्त रूप होता है और कृष्णा उन सबों के लिए परम आकर सकत है तो हमारा वह रूप जो है अभी पूरी तरह से ढ़क गया है तो धकने के कारण भाइतिक जगत में आए है जिसके क्रिश्णा जो परम आकर सके हम लोग का आकर सक नहीं लगता क्योंकि हमारे जो ओरिजिनल रूप है वह डग गए है तो कृष्णा परम पूर्ण है और अन्यस अभी उनके पंग्स पट्टम से तो इनमें सेवक तथा सेवक का संबन है यह दिब्ब है और हमारे भाइतिक अनुभव से सर्वता धुन्या है यह सेवक सेवक भाव क्रियनुभाव क्यों नहीं हो रहा है डी कृष्णा के साथ हमारा रिष्टा है हम लोग सुस्ते कि आरे कृष्ण का साथ रिस्ता हमारा थोड़ी है वो तो अर्जुन के साथ था उद्धव के साथ राधरानी माचपांडव में कोनु कहां का कि स्खेट्टी मुली नहीं यहां पर क्या बोले सिलपरोगा जैसे जैसे भक्ति मैं सेवा की परगती होगी हम लोग चाहिए भाइति कस्तित्âytype में हो यह भगवध्धाम में नहीं हो अभी हम लोग मुग्तवस्ता में नहीं है तरह भी इसे मन epic को करम सा वास्तिरीक जीवन का संक्यत प्राव पूसाखे गलेगा। भक्ति करने से क्या होगा। दिभव प्रेम अभक्ति करने से हमारे जो eternal life है, वास्तिरीक जीवन उसका संक्यत, उसका आभास मिलेगा। और जब वू आभास होगा, जो आज का जो प्रहुपाद ने कहां कहां पर दिया यह हम लोग को थोड़ा वीचार करना है थोड़ा समझना है देखिए आज का हमरे कलास है टेक्स्ट नंबर शिक्स अलिगर में दिया दिल्ली नवंबर 11,1973 जेखिए ऐसल्मारि मो eyeballsालिल अगस्तीन 1968 लंदन 16Xյय कर्तर लंधन 17ija कर्थ ने थेक आपकंटार थेश परवरी 1260 नू बरिंदावन 5 718 बेंदावन 17 box है गईरावाद नवंबर 261 Clay थेखिट है लंदन इस जुलाय उनी सब्याइट्त डिल्ली बारन आपंगर उनी से अक्त्त गलकत्त चाप्टिस फरवरी तो इतना सारा शीलिप रूपात ये जो आज का मेरस जो इतना क्लास दिया एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, ने, दस, ग्यारव, बारव, तेरव, चोदा, चोदा जगों में क्लास दिया था प्रहुपाद, आज का जो हमारा स्लोक है, आज का जो स्लोक है, सवे कुंसा परोधर्मा जतो भक्ति रदोप छजे, अहे तुकी अपरती हता लिए हूँ, तो इस परकर सिलोक रूपाद, जहां-जहां क्लास दिये है, उसका हम लोग थोड़ा सा चर्चा करेंगे, कुछ, उसका कलेक्शन है, कल जिसे हम लोग चर्चा किये थे, उसी तरह आज भी थोड़ा डिस्टस करेंगे, कहां से आवाज आ रहा है, पॉमोल डाल देखिए, पॉमोल डाले जाता है, खेलने के लिए, मेरे में आ नहीं रहा है, पूछ आना नहीं, मैं आपको बारंबार बोलता हूँ, माताजी, कि ये देखिए, बहुत बार करना है, अगर आप मुट अन्मुट का मतलब, जैसे अभी आप बात कर रहे है, कोई एक चीज, माइक को आप क्लिक किये, तब आपका आवा जा रहे है, तो माइक को सर्वदा लाल रखना है, जैसे यहां पर लाल है ना, ये जैसे आपको कर दिया देखो, ये देखिए, कुछ पूछना है, तो प्रशन के समय कुछना है, अभी ने, अभी क्लास के बीचे ने, एक बहुत सारे और भी सबका काम है, ना, सभी बाप्त का, एक के पीछे, ठीके माताजी, अगर कुछ परशना होगा, तो अंत में बोलना है, और एसे में तो मेरा मूबाइल नमर आप पास है, आप उचे डारेट पॉंड़ी कर सकते हैं, अभी सर्वन कीजिए, जो कता हमारा हो रहा है, तो अभी हम लोग थोड़ा देखेंगे, सिलप्रहुपायत बिभिन्य जगों में जहां-जहां कलास दिये है, उससे पहले इस सब्द का मेनिंग थोड़ा जो अधव्च पहले जो आया है, जा थोड़ा सलूक का हम लोग जान लेते हैं, अधव्च थो इसनो सब्सक्राइब है जिसका कोई अनुमान नहीं लगा सकते कितना बढ़ा है सब्सक्राइब क्यूंत पुवा है समस्त मनुष्य के लिए दिब्भ धर्म ति बढ़िति वह है जिसके द्वारा सारे मनुष्य दिव्भ भगवान की प्रेमावक्ति प्राक्त कर सके इसे करने से क्या होगा अखंड होनी चाहिए जिससे आत्मा पूर्ण रुप से कुष्ट हो सके तो इसी सलोग के उपर हमारा कुछ नोट बना हुआ है का लेक्टेट सिलव प्रभुपात के दिविन जगों में दिया गया लेक्चर लंदन रों दिल्ल्य हैद्रावाद बेंडावन कलकत्ता जहां जहां तो सब कुछ हम लोग यहां पर डिसकस करेंगे तो यह हम लोग देखे श्रीमत भागवतम के पर्थम इसकंग के सब्तम अजधाय का शिक्स नंबर स्लोग छे नंबर स्लोग इसमें बता कि अनर्तों पसमां साक्षा भ्वक्ति जोगम अधव चजम लोकर्ष्च जानों तो बित्दाम शक्रे साथ्ट तो संगुतां इसमें जीव के भाइतिक कर्ष्ट जिन्हें अनर्त समझता है भक्ति जोग द्वारा प्रत्यक्ष्च रुप से कम किये जा सकते हैं कि यहां पर पर पता है कि कुछ अगर क्कि इसका बू करती होजाए तो यहां पर यह पर हमारा क्या है भाइतिक पॉस्ट जे वस्त जोग से जी ने अंवनत कि आजा जाता है किसे दौर इसके और इसको कम किया सकता है भाक्ती योग के द्वारा गज्ञर्स फट्स यह मत्लब डाइरेक्ट्य फेस्टुप्वर्स एक दम पूर्ण प्रमान के साथ पर्तक्च रूप से कम किये जा सकता है किन्तु अधिकांग्स जंग अधिकांग्स लोग इसे जानते नहीं इसले विदुवन व्याषडेव ने वैदिक साथ्त का संकलन किया जिसका सब्तक्र संगिता है कीके जीस्तास किये थे भागवतम को साथतत संगीता का साथतत understanding भगत संगीता का अर्थ होता है सास्ता भगतों के लिए जो सास्तर उसे साथस संगीता अर्था किकि उनने कहने कि состо प्रोसेस क्या है भक्ति जोग के द्वारा ही हमारे जीवन का दूख है उसको कम किया जासकता है किम्तूप आस्तिविक्त है यह कि लोग इसे जानते नहीं तो जानेंगे कि इसे यहां पर जोग सब्दा आया अदव इसके बाद आया स्रीमद भाववतम के पंचम इसकंद के तेरे नमर एगदा के बाइस नमर स्लोप कि यह कोई बिचित्र बात नहीं है कि केवल आपके चरन कमलों के दूली से दूसरीत होने से मनुष्य तुरंत भिसुद्ध भक्ति के अदवप्चत प्राफ पद को प्राफ्थ होता है जो ब्रह्मा जैसे महान देवताओं के लिए भी दूरलव आपके चनमात्र के समागम से अब मैं समस्त तरकों अहंकार अविवेक से मुख्थ हो गया हूं जो इस भाइतिक जगत में बंधन के लोड़ कारण मैं अब इन समस्त जहंजटों से मुख्थ हूं तो यहां पर क्या बता रहें अधोक्षज भगवान को क्या बताए जाता है अधोक्षज तो अधोक्षज पद अधोक्षज भगवान का नाम है और पद का अर्थ होता है इस्टेज कि हम लोग भगवान के उस भगतिमाई इस्टेज अदोप्चत पत्कों के से प्राप करेंगे जो कि ब्रह्मा जीसे देवता के लिए भी दूरलव है किन्तु छनमात्र के समागम से यहां पर यह कौन किसको बोल रहे हैं जो राजा रहुगान चला गया बन जो हम लोग एक पर चर्चा किये थे कि मलबत मलगा मलबत का अर्था होता है कि जैसे कोई सोच करिया करते उसके बाद उसकी तरफ देखते नहीं आगे बढ़ते जाते तो भरत महाराज त्याग करके चले गए थे कहां पर जंगल की और वहां पर तपच्छा किया उसके बाद जब सफल नहीं हुआ तब वो अगले जीवन में हिरन बना और हिरन बनने के बाद फिर माराज मतलब जड़ा भरत रास्ता को देख रहते कई चिंटी उनके दवाब में आके मर न जाए तो जिसके कारण और जो रहुगान उसको थोड़ा पुरोज हुआ कैसा चलते है आंका बांका तब बोल कि मैं आपको अभी चाबुक मार के तुम्हें मार पीटकर सिधा कर द जड़ा भरत न उसको बता है कि तुम क्या सोचते हो अपने आपको राजा में भी कभी इसी धरती पर राजा हुआ करता था तो उसको जो बहुत सरे इंस्ट्रेक्शन देने के बाद जब उनको दिभग्यान हुआ दिभग्यान होने के बाद यहां पर बता रहे हैं कि यह कोई बिचित्र बात नहीं है कि आपके चरन कमलों के धूली से दूसरीत होने से मौनिश्ट्रा तुरंद विसुत्द भक्ति के अधोग्चच परत को प्राफ्थ होता है मतलब जड़ा भरत का जो बानी जो उनकी बानी से पूरा उनका जो पठ उससे मनुष्य से विसुत्य भक्ति के अधोग्चच परत को प्राप्त होता है जो ब्रह्मा जैसे महान देवताओं के लिए भी दूरलव है तो आपके च्छनमात्र के समागम से अपने समस्त्र तरकों इअग्कार अभिवेक से मुठ्ष हो गया हूं जई भाइतिक जगत में बंधन का मुलकारण क्या है यहां पर बताए गया है पहला है अर्गुमेंट करते हैं हम लोग किसी की बात को मानते तर्क करते हैं तुम्हारे पास कितना ग्यान हैं थोड़ा देखते हैं तर्क करना पहला दूसरा है अंकार कि में जितने मुझे जितना ग्यान है आपके पास उतना नहीं हो सकता है कि यह होता है अभिवेक कि मिश्थ संगत विव नहीं होई जो राम पोन करता है जो वह Pent कि वो खुदी अंकारी तर्क ज्ञानी है तो दूसरों सत्संग क्यों करने जाए कि उनके पास ज्ञान है तो इसलिए यहां पर रहुगन क्या बोल कि मैं अभी मुक्त हो गया हूं और यही जगत में बंधन का मूल करन तो आप मैं इन समस्तर जंजटों से मुक्त हूं कि महाराज रहुगन जड़ा भरत को बता तो इसमें कौन सा सब्दा आया है अधोग्छजे इसके बाद फिर एक अधोग्छजे सब्दा आया स्रीमत भागवतम के बारह इसकंग के च्छाइद्दय के च्छनमसुलों 1266 कि हे ब्राह्मन मुझे अनुमति दे कि मैं अपनी बाणी तता अपनी अन्य इंद्रियों के कार्जियों को बंग करके भगवान अधोग्छज को सोप सकते कि रिपया मुझे अनुमति दे कि मैं अपने मन को विशेवासनाओं से सुद्ध करके उन्हें में लिन कर सको और इस तर अपना जीवन त्याद से यह बा सुद्ध भागवतम सर्वन किया यह दादस इसकंद बारस कंद राष्ट में सुद्ध गुष्णामी परिक्षित महाराज को पूछा कि है राजा मैंने आपको समस्त भागवत कता सर्वन कराया अब तुम क्या सुनना चाहते हो तो इस पर राजा ने उत्तर दिया परिक्ष इतना दीन ना कई पर हरी नाम की माला जपए ना किसी को डान दिये क्यां तिर्था जात्रा भर्मन किया क्या कर रहे छेए क्या को इस सुध गुष्मस धागवत का सरवन को सुद्ध गुष्णामी को बोले हुटी महाराज सच में आपकी जो दिब्ब मुख से आपकी मुखा निश्रित बानी से मैं स्रीमत भागवत की कथा को सरवन करके अब मुख्थ हो चुका हूं और यह मेरा पूरा पार्फेक्ट पूरा विज़ा पासपोर्ट के लिए डारेट हम भागवत दाम चले जाएंगे वही चीज यहा कि बीना किसी हिचक के कोई डाउट नहीं और भागवत धाम जाने के लिए पूर्नरुक से रह दिए तो यह कैसे संभव हुआ क्यों कि स्रीमत भागवत की कथा को सरवन की किसकी कथा अधोग चजे मतलब भगवान कृष्ण की कथा प्रति हता तो अपरति हता जो हम लोग यहां पर देखे की इस लोग में जो आया है और तो की अपरति हता जयात्मा सुपर शिदति आज का हमारे जो स्लोग के अपरति हता नाथ कुछाभं क्या है लोग ऑपे थोड़ा देक लेते हैं कि किसी स्लोक में हापर । सब्सक्राइब श्रीमत भागवतम के ग्यारय इसकन भागवान कृष्णा और दधव दोनों के जब आपस में जो पनबर्स इसन हो रहा था संबाद तो प्रक्रिति के गुणों से उत्पन्न होने बाले दस गोण जोग सिद्धियां हैं भूख प्यास तथा अन्य सारेरिक उत्पासों उत्पातों से अपने को मुक्त करने की सकती, काफी दूरिशे बस्तूं को देखने सुनने की सकती, मन के वेग से सरी को गतिसल बनाने की सकती, इच्छाउन सार रूपधरन करने की सकती, अन्यों के सरी में परवेस करने की सकती, इच्छामसरच टढने की सकति देवताओं ततध अपसराओं की लिलाओं का दर्संध करने की सकति अपने संकल को पूरा करने तता एस आदिश देने के सकति जिनका निर्बाद पालन हो सके तो यह जो प्रतिषता सब्द का अर्थ है इसके बाद अहेतुकीा का अर्थ क्या होता है यहां पर स्रीमत भागवतम में देभुतिननन कपिल कपिल अपनी माता को बता रहे हैं मतलब मेरी कथा सर्वन मात्र से मैं सर्व गुहा से मनोगतिर विच्छिनना जथा गंगाम भस्वम बुधो लक्षन भक्ति जोगस्ट निर्गुनस्व युद्व तितम अहेतुकी बवीता जब भक्ति कुरू सक्तमें आयतुकी का परिभासा यहां पर दिया लिए आयतुकी क हो जाता है तो निर्गुन भक्ति का प्रक्ट होता है जिस परकार गंगा का पानी सभावत्त समुद्र की और बहता है उसी परकार एसा भक्ति महीं आलाध दिना रोक्तोक्यरमस्क्र की और भायता ऑछ कुण तो यहां पर क्या बताए बगवान कपिल देव नहां पर एही च यहां पर कपिल देव अपनी माता देवूती को बता रहें कि जिस परकार गंगा गंगा का पानी कि अना कि कि अगा का पानी सभावत मतलब ऑटोमेटिकली कोई खोर्ष करके नहीं कि कि सभावत ही समुद्र के और यह उर वायता है उसी परकार आइसर भगवान के दिवम आम मतलब वहांगा उनके गुनों का सरवन कि तुरंद आक्रिष्ट हो जाता जब देखती सरवन करता है बगबान के लिला कता तो अटोमेटिकली उनकी और आक्रिष्ट होते हैं तो इसे कहा जाता है अहे तुपी भाक्ति कि इसके बाद कि इसके बाद है तुपी कि अभी हम लोग आएंगे कि अभी हम लोग आएंगे कि सिल्व पर्भूपाद कि इस परकार विधिनने जगों में इस कि इस कथा को इस लोग के बारे में बताए है तो हम लोग थोड़ा सा जानेंगे कि पर्भूपाद क्या बोलना चाह रहे है और शिल्व पर्भूपाद जो पचास साल पूर्व जो बोज चुके है जबकि हम लोग इसकों से जुड़े है तो एट लिस फोड़ा अभास कुछ ज्यान तो होना चाहिए पर पर इस सलोक के उपर क्या क्या होगा तुम लोग पहले जान लिए कहां कहां क्लास दिये है इस दिल्ली मौंट्रियल लंदन लंदन कलकत्ता न्यूबिंदावन लंदन इडराबाद लंदन दिल्ली कलकत्ता है त्ठावाद रोम महरेसिस परक्णाड़ की बात है जब हमारे जर्मों नहीं आपकि ऊब wtedy बहुत सारे मंदार परकेंगान वह तो बहुत ही सेनियर परिश्ट लेकिन मेरा जन्मों नहीं वहाता है इसलिए बहुत अच्छा लगता है प्रभुपात कि सच में क्या-क्या बोले हैं तो चलिए थोड़ा साम लोग जिक्र करते हैं इस लगता है इसलिए प्रभुपात क्या-क्या बोल रहे हैं तो यह जै जगत गुरुपात की इस तो यहां पर कि मनुष्य से जीवन का उद्देश से होना चाहिए एक विग्गान को समझना मतलब मानव विग्गान क्या विग्गान की कि हमारा परम विग्गान क्या है मतलब मनुष्य जीवन का अर्थ श्रीप कुत्ता और विल्ली की तरह समय अपवभई करना नहीं है किस तरह खाना सोना मिलना जुनना यह मनुष्य जीवन नहीं है जबकि बर्तमान में यह तो जो चार हमारा जीवन का सिद्धानत है खाना सोना मेथुन करना और अपनी रक्षा करना यह तो कुट्ता विल्ली भी करता है तो तो हम लोग वी एप संस ग्रेटिक सगेशन और हाव तो डिटेंड मतलब केसे पर्तिक्छा करना खाना सोना मेथुन करना अपने जीवन को जिना कि तो दुर्भाइग्य बस हम लोग तो मन मतलब पुसु से भी बत्तर है लेस देन देने मेंट पसू क्योंकि पसू जो है उन दो चौराशी लाग जीव जोनियों में से और जब कि हन जो मनुष्य जीवन है चार लाग पर जाती है तो पिल चौराशी लाग पर जाती हो में से मनुष्य जीवन है चार लाग पर जाती लेकिन वह जो आपका जितने सारे पसू पक्षी है उन लोग कुछ समझ सा नहीं है कि कैसे खाए। और संसर पल्द के मिलेगा लेकिन सच्चा ही क्या है कि मुद्ध सुके बहुंत भाग्वान के पुर्ठी भरोसा नहीं यह अरथ क्या है। वह भगवान और यह पर दीदा। इसी के बारे में पता नहीं है तो दूसरा परस्ण कहां से आएगा पहले यह परस्ण होना चाहिए कि हमारा जीवान खुत्ता बिल्ली के तर सिफ खाने सोने में नहीं विताना चाहिए बलकि एक दूसरा चीज समझना है वह है हमारे महानव भिगान मतलब भगति अथा तो ब् मित्तु के बाद क्या होता है तो यह दिल्ली के कलास में 1973 को सिलप रूपार बोले थे इसके बाद कि एक का प्रष्ण भावनामीत आंदोलण इसमें कर सकते है क्रिष्ण प्रसन नहीं कि क्रिश्ना शिरिफ हिंदूङ और भारती नहीं है भारतीय हिंदू इसमें क्रिष्ण नहीं यह हमारे गलत धरना है वह जब आज अब मतलब खोरेनार विदेशी यूरोपीयांस अमेरिकांस वो समझ रहें चीज को वो लोग नहीं जानते कि कृष्णा को क्यों हम मतलब शिकार करें इस इंडियन ही वाज हिंदू नो वो नहीं है ना ही खोरेनार ना हिंदू है ना ही वो इंडियन है तो क्रिष्णा क्या है सब के लिए जैसे सूर्ज की तरह सेम सूर्ज जो पहले उदय होता है इंडिया में उसके बाद धिरे धिरे वह जाते यूरोप कंड्री में इसका मतलब यह नहीं कि यूरोपीय सूर्ज और भारतिय सूर्ज दोनों अलग अलग नहीं बलकि सेम है सुर्ज एक है उसी परकर भगवान एक है सब के लिए इसलिए भगवान भगवद गिता में बोलते हैं कि सर्व जोनीश कोंते हैं मतलब 84 मिलियन स्कृष जो लाईब मतलब 24 लैक जीव जोनी कहां से आता है सर्व जोनीश कौणते है मतलब भगवान सीप्षण वालचव मूंत से तो सभी कृष्ण से आता है तो कृष्ण का संथान सब क्यों नहीं होंगे इसलिए जो इसकोन है क्रिश्ण भावनामित आंदोलन एंड एनियोन के जोण कोई भी वेक्ति जोण कर सकता है चाहे भारतियों हो यूरोपियन हो अमेरिकान हो इसके बाद शिलोप्रोपाद मौन्ट्रियल में क्लास दिये थे अगस्त तीं 1968 में कि कली जुग में तीन परकार के अवतार का बर्नन किया गया है भागवतम में और भागवतम क्या है एक अथेंटिक ग्रंत है, अथेंटिक मतलब प्रमानिक ग्रंत, तो जैसे एक अवतार है भगवान भुद्ध, दूसरा अवतार है भगवान स्री चैतना मापरवू, और तीसरा अवतार है जो कली जुक क्यांत में कलकी के रुप में आएंगे, तो यह सब कहां पर मिलता है, स्रीम हम किसी को भी भगवान नहीं मान सकते, कि मैं भी भगवान हूँ, नो, सास्त्र में भगवान के दिशव में कुछ लक्षन बताएगे या उसके लिए कुछ हर्टोल मिन्स भवेश्वा ने किया गया है, कि भगवान का जो अवतार है, वो कैसे आएंगे, किस दिन आएंगे, कली जुक के पर्थम संधा में आएंगे, कली या कली के गोर कली में आएंगे, उन्म में आएंगे, या सब शास्त्र में भविस्वा ने किया गया है, जैसे बुद्ध, बुद्ध के बारे में में मैंसें था, कि गया में in such and such places, इसे इसे जगों में उनका जन्म होगा, उसक सब्सक्राइब नहीं मुझे इसके बाद लंदन में सिल्व प्रहुकाद भूले छापटी सगत 1971 को गोल सकता कि मेरा धर्मा हिंदु धर्मा जो है नवा बहुत अच्छा है नहीं हमाद मुस्लिन दर्म वह बहुत अच्छा है और कोई बॉल ऐ खृष्य हमधिन धर्म धर्म चारा करकते स्वेयञा क्टीम धर्मीट की भंदिला है। जो बैकिती को सिखाता है सिखाता है इसे धर्म सबसे बढ़िया है जो हुक्ति और जोकλά मतलब प्रिश्ण के भक्ति चिकाते हैं कि जिसके मायद्दम से अधवक्षज मतलब भगवान कृष्ण का डिवोटी भक्त बन सके अधवक्षज का अर्थ होता है सुप्रीम पार्सनेटिट मतलब पूर्णपुरुशत्तम भगवान है कहा समझ गए हिस हिंदु परिबार में जनमली हिंदु थर्म बैस्ट मुसलिम थाकिन धर्म बैस्ट जो धर्म सिखाता है बहाध कि भगवान की कैसे कि या जाया ज deze हो 17 मतलब जिसको ऊठ्व एस कंड़ार। सब sy quiet लिए इतने दिन के इक जिसका सरे सब्सक्राइब हो धान हो ज्यान हो संदर्ज हो सब कुछ जिनके एक वेक्ति के अंदर विद्धमानों उसे कहा जाता है परम पुरुशक्तम भगवान और उस वह चीज मिल खाता एक मात्र एक मात्र कृष्ण से तो इसलिए किसका भक्ति करना चाहिए भागवतम का क्या आल्टिमेट पॉंट से भागवतम का क्रिश्न के परतित प्यमा बाक्ति कर दो पर आज का जो सिलोप पर उपाद जो इतना कि तो ये था हमारा सबेशन परोधर्म जतो भक्तिर अधव चजो हम लोग को क्या करना है किसकी भक्ति करना है किसकी सरणगरहन करना है जो अधव चजो हम लोग एक चीज अभी पूरे ध्यान से सुनेंगे समझेंगे सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब करना है कि अभी यहां पर भागवतम की बैक्षित कर रहे और आज है वो पहला सुद्ध कि कि धर्म होई है सबसे बड़ा धर्म होई है जीस धर्म से बेक्ति को प्रेम करना सिखाते हैं सब्सक्राइब क्या करते हैं उसको समझना है भागवतम यह नहीं कहता कि भागवतम यह कहता कि क्रिश्टन रिलिजन इस भागवतम यह कहता है कि जो भगवान पूर्ण पूर्शत्तम भगवान उनके परती जो भगति करेंगे ओधर मश्रेश्ट को अगर कोई वोलेंगे फूर्भु जी मत मुसल्मान हो ने अपका अपका धरमसेस्ट है लेकिन जैसे इस समंध में प्रौपा देग में लिएए जगे में लिखें एक से प्रौफा जब तेहरान में थे तेहरान में ख्लास दे रहे थे प्रौपा तूसमाई बता रहे है कि कि येस। आई नोँ अगाते अ पता है कि गौड़ीज ग्रेट मतलब भगवान तो अभी प्रस्णा उठ सकता है कि भगवान जो महान है तो कोन भगवान महान है वह आग्वान आगां है यह सब्धुप सेकेंड़े पहले समझति अगल्कॉन महाने भगवान तो भगवान है कौन सिल्व प्रभुपाद बोल रहे कि हम सभी जानते कि चलिए गोड़ीज ग्रेट और उसी समंझ में सिल्व प्रभुपाद और चीज बताया कि क्रिश्च्णा रेलिजन में जैसे जिसुक्रिष्ट में जिसस्क्राइस्ट क्या बोलते हैं जिसस्क्राइस्ट बोलते कि आयंद सन अब गोड मैं भगवान का पुत्र हूं तो अभी पर्षन होता है कि अगर जिस इसके बारे में जानना ही सवे कुंसा परोधर्म जतो भक्ति आज़त तो अल्टिमेंटली आम लोग को सार चीज गरहन करना है कि यह सब जो मिलना इसे कल राक्यस पर्भुजी बता रहे कि बहुत सारे लोग है जैसाब पुत्ता अगर गंगा जाए तो पत्ता कौन चाटें तो हर कोई तो इस भागवतम या सनातन धर्म भास्तविक भष्णम धर्मों में तो नहीं आ पाएगा उसके लिए पूर्वजीवन का कुछ सुकृति होना चाहिए मतलब जिसका पूर्णरुप से उच्छे दन हो चुका है और जो उन्न कार्जों में लग चुका है वही व्यक्ति भगवान की भक्ति को गरहन कर पाते हैं या वही गरहन कर पाते हैं हम तो अल्टिमेटली हम लोग को यहां पे रहाट ही देखना है कि हम सब यहां पर इकत्ठा हुए है यह जो भगवान किष्णा की भक्ति में लगे हुए है को साधारनी जिवात्मा नहीं है कि यह सीच समझना शास्तरों का कहना एहीं है और दूसरे जगे में और भी श्लोक आता है कि जिसको अनेक अनेक जन्म के बाद भक्ति करके जोग साधना करके हिमालय की कुफाओं में रहके कि हट जोग अश्टांग जोग यह सब करने के बाद सचमूच ज्यान होता है बासुदेवय सर्वमिति समाहत्मा सुदुर्लव परपद्दते का अर्थ होता सरेंडर जो कृष्णा की सरणगरण कर चुके है अनेक अनेक जन्मों के बाद तो व्यक्ति सबसे दूरलव है तो अल्टमेंटली हम लोग को एक ची समझना है कि हम लोग जिस पत्में हैं जो कथा का हम लोग डिसकस कर रहे है कि हम लोग सुप्रिम पोजिशन में क्रिश्ना इजितने सारे अवतार भगवान विष्णू के अनंत अवतार उन्हें से कृष्णा जो है परंपुरुसक्त्तम भगवान है और हम सब क्या है हम सब उनके दास है चैतनम किव किश्ण दास भीकिश्ण के दास अपश्ण की दwszy है कि इस चलिया तैंक विस्था ने मढपर्व क्रिष्ण का तया कि पिता है मोगा मोगर हम सब और अन्दिय्थि सब अजो क्रिशन के डास होना जया करना चलिता में एक स्मर्ण नहीं है उसमें बोला जा रहे है कि ऑल्पो भाग्य को रेना कृष्ण दास नहीं बनाते उसलोक का थोड़ी सी पुन्न कार्ज से कृष्णा को दास नहीं कि दास भगवान का दास बनना बहुत बड़ा पद अब तो ही दास का पोजिसन हम सब को मिला जगना देव दास अना सुरव धुनी देवी दासी यहां पे जो जो भाक्तगन का दिक्छा हो जाता है जाके बाद क्या ना वो कृष्णा का दास बन जाता है वह टाइटेर में जाता है कि उसको आत्मस अमरपन करता है तो कृष्णा उसको अपने जैसा ही मालते है यह मेरा है मेरा टेक क्यार करने की जिम्मे बारी है वो कृष्णा वो समझते है तो इसका मतलब हम लोग को दुखी नहीं होना जैसे पहले दिन हम लोग डिसकस किये है कि दिख्षा भी नहीं हुआ लेकिन आप तो दिख्षा के लिए भगवान कृष्णा से तो अपने आपको तो तो जब उनको पता है तो आपको दुनिया को कुछ करने की क्या जलूत एक पुर्भुजी मेरा दिख्षा नाम यह पुरुजी मेरा दिक्षा भी देख वह नहीं जब आप कृष्ण के परति पुनरुप से सारंडर हो चुके है, मतलब आपका दिख्षा मालने जे कॉनफाम, यह कि अल्टिमेटल स्विकार तो कृष्ण करेगा, यह तो सब फर्मलिटी है, लेकिन हम सब को दोनों को लेखा चलना है, इसका मतलब यह नहीं कि चलिए स कोई स्कुल में कोई बच्चा एड़मेसन लेशा लेना ही परिजापत नहीं है। ऐसको कुछत थ्धन करना है, पढ़ना है, एवरीडेअ स्कुल जाना है। तूसी परकार, बास्तरीत क्या है एवरीडे इसकुल जाना, भगवत कथा का पाठ करना, हरेक किश्ण माहवंद का जब करना एडमिशन जो है न वह फॉर्मेलेटी है कि मेरा इतना नंबर रो लंगा है तो चलिए अल्टिमेटली हम लोग समझ गए आज का जो कलास का जो सार प्रभुजी समझ गए प्रभुजी आज का जो स्लोप का जो सार ओडियो ओन कीजिए पहले कि और डिसकसन करने का जोरुत नहीं है तो चलिए पांच बज गया तो अभी हम लोग परसनल लेंगे सब भक्तों का क्या परसना होना चाहिए सब भक्त परसना होने से ही हमारा आजधात्मिक जीवन में परगर्भुजी होता है कल परसन के लिए ही हमारा क्लास ता देकिन टाइम के अबाभ एकारन में छे बज गया और ज्यादा से ज्यादा परसना नहीं नहीं रिपाए सबी भक्त के मन में कुछ ना कुछ परसना होगा इन चलि विभा मताजी के पाहला परसना प्रवुजी आप तो हम तुछ बना दिये लेकिल मांते दास बनने लायत भी नहीं है मैं तुछ तमाध में नहीं आता है क्या बोले हम तो दास बनने में तो जो आणड है वो तो और कोई में नहीं है तो पुर्न ब्रम्भजे परमात्यमा भगवान कृष्णे वही हमारा मालिक है तैसे तो हम सब दास हैं लेकिन दास भी तो मालिक चुनके न स्रेक्टरता है और मेरा दास बने लाइक है तो उसमें से कोई क्वालिटी तो है नहीं लेकिन आप बोले तो बस मैं हाथ उखाजे कि मैं दास हूँ अपने मर्जी से अपको भगवान जाने क्या है अरे कुछ नहीं बोल पाऊंगे मैं ठीक है मात्यश्य पिस्वनात मंदल पर वह तो आपने जो एक बात बता है ना हम लोग दास है मैं तो अभी दास बनने का क्वालिटी है जो मता जी अभी बताया प्रभू यह बात सही है जास का जो मेरा गुरू ओ भी बोलते हैं मैं भी दास हो तो भी बोलता है मैं भगवन का दास हूँ तो यह कब तक बान पाऊंगा मैं भी नहीं बोल पा रहा हूं पर नाम करने सुनने से नहीं होता अत्तो समत्पुन करना बहुत जोरी है तो अब निकले ही है आप अब भक्ति पत्र जानते हैं वो भगवारी जानते हैं काईसा दास करेहा है मेरे लिए कर दो में मेरा रचके राखे है करने हैं लिए हमिरों का नाम नहीं बूल पाहेंगे यह भी होसकते हैं कि मुझे आजला होगा होगा अच्षे के लिए श्यक्ति करते हैं तो जैसे और भगव स्ब्सक्ति कर्वाइक लुक्सानी दरीक्ते प्रभुपाद का बहुत सारे लेक्चार उनमें से लेक्चार प्रभुजी का परशना परभुजी मुंडन कर लिए क्या ब्रूमचरिका जैसा दिख रहा है इस नहीं महिना के बाद को बाल कटा है प्रभुजी बाल तो माता पर जो आदमी है प्रभुजी इतने लोग इसमें जुड़े हुए हैं सब लोग हम से बहुत सर्वस्रेश्ट हैं अभी तो ना हमारा तिलक हुआ है ना हमारा तुलसी कंठी माला हुआ अभी तो प्रथम कदम और पहला जो है चणने का प्रयास कर रहे हैं यह आपने भागवतम दे दिया फिर आप भागवतम सुनाना स्टाट किया बढ़ारा हजार स्लोक कितने वर्सों में जो है फून होता है और इसकोन में तो पता है कि भाई इसकोन के दिक्षा के लिए पहले प्रिक्षा होता है तो बुलता है अगर जो गाड़ी चलाना है तब ड्राइविंग नाइसेंस ल सब्सक्राइब करता है तो थोड़ा समय है अभी सुला माल माला का जब और साथ में सत्संग और भागवत का कथा का अभी सरवन मीट मास मजदिया पान छोड़के अभी जो है एक एक आप जो भाब लाए है ना प्रभुजी मन में सच में भगवान आपकी इच्छा को पूरी करेंगे जब आप दास बनने कि इच्छा मन में परकट किये तो जरूर भगवान आपको दासों का दास बनाएंगे और हमारे जीमन का लक्षवी यह दासानु दास दास ही होना चाहिए कि हम लोग डारेट तो भगवान के दास नहीं हो सकते भगवान के दास के दास के दास में आदीपुरान में भगवान को बोलते है कि है लिए जुर जुन की मैं करिशन का दास हूं वह मेरा धास यह स्दूर की मिंदा सुन का दास हे वह हैं तो अल्टिमेटली हम लोग ऑगवान का दास होने के लिए और आखि kidding हम सब के अन्दर में मैं एग हैं जिसे हमारे विश्वनात मंडल प्रभुजी अभी इतना बिनम्र भाब से बोले कि पता नहीं कितना पापी हूं या गिरियस्त जंजाल में फंसा हुआ हूं पता नहीं जीवन में भगवान को पाऊंगा की नहीं तो जबकि वश्णमु का किरपा उनके उपर हो रहा है मतलब वो भगवण का दास्वाइव तो तिलक भी ले लिये हैं और कंठी माला भी बहुत आगे हैं जा चुके हैं और भगवान के अधिर जी और कहते हैं कि हमारी सेवा बाद में फहले भगतों की सेवा करो कि समूनी का बोला कि वी से या के आप ओंगो जब है गुए जी प्रमौ जी प्रभी तो कथा में आ रहा हर जगा तो भगवान बूल Θं Cash कय दिनहें भगतों की सेवा si हमारी सेवी है और इस कौन का जो माध्यम अपने बनाया हम लोग देखे कि एक माहौल मिलेगा एक जगह मिलेगा उसमें जो है किसे मुक्त हो तो मयापुर हो आ उनका जहां जहां द्राम है कहां बुलाते हैं कि जरूर नका ने जगनापुरी मायापूर भड़ी है अंबिकापुर में जब परचार में जाते थे तो उससमें गोस्ते कि आप लोग कहां से है यह मायापूर साथ्चाद भगवान के धाम वह कारो में भी एक मायापूर है यहां यहां पर हाथ उठाए कुछ पर्शना होगा सायद प्रभूजी क्या ओमल्डाली प्रभू येस टेल में प्रभू प्रभू प्रभूजी दान्डवत प्रणाम भूलिए प्रभूजी मैं अभी थुरा सा एक भाग के पास आए हूँ आप सभी को मिलाना चाता हूँ आप साथ जानते हों कि उनको जो जप इसकवन का गाड़ी अंविकापूर में आती है तो आप जो फूल का सिवा है ना जो भख्त देते हैं आप जानते होंगे दुका अंदर भख्त उससे आप मिलिए तरहाथा अरे कृष्णा प्रभूजी अरे कृष्णा प्रभूजी अ अब भी हमारे जूम कलास में जूड़िये हमारे सिर्मत भागवत की पता होते हैं लेकिन अब भगवान को जाने के से वही किसी ने बताए कि भगवान है पूसी परकार भागवत हम आपको बताएंगे कि भगवान को ना शुजांब को शचलाते कि कि किसी ने बोलाए कि भगवान है तो अल्टिमेटी प्वाइंट कहां से आता सरवन से सुनने से किसी से सुने हैं जिसके आप उसको बगवान माने हैं तो उसी परकार जब आगवतम का थाक और आप आप जादा से जादा सरवन करेंगे तो आपको जोड़ेंगे आप कथा में जोएंट हो जाना एवरीडे ठीक है ठीक है पर्भुजी जी पर्भुजी क्या नाम है आपका नाम योगेंद्र यादव है पर्भुजी चली आप तो भगवान कृष्ण के बंसाधर है जादव जदुपनी के हैं इसलिए आप तो लेड़ी भगवान कृष्ण कितने भाग्यों आने आप चली आप एवरीडे कमल डाली पर्भु के साथ जुड़ना है हमारी तीन बजी से भुष्णा के तो अनके मोबाइल में अभी ने प्रक सित तो बोले कि मैं डाल के आपको बोलूंगे इनको भी नहीं आता है आप अपने जो माला दिये हैं जोज प्रयास करती हूं करने के लिए और करती भी हूं अब मुझे उसका बहुत फरक भी पता चल रहा है येस बहुत आनन्द आ रहा है नहीं बहुत उस आनन्द का मैं व्यक्त नहीं कर सकती इस शब्दों में ये सुरा धनी माताजी आपको इस बिशे में बोलेंगे की आपको आनंद क्या हूं आगा रहा है सुरा धनी माताजी माइक उनकी जी क्योंकि शुरा धनी माताजी बहुत दिन से जब कर रहे एबाव आट-DES साल सा अब तो अभी छे-साठ दिन हुआ अपको में माला दिये सु खता की कि बस माला करते जब माला करते श्युरफजीर। करे कि condi तो पहले पहले करते तो आपको क्या कुछ बहुआ था तरह एक बैक पूर जिए जब मैं श्रू सुरूबflo late जब मायापूर से मैं महाही से माला खरी गी थी जब मायापूर जब गई थी न तो उसमें माला नहीं कर रही थी तो वहाँ पर जब गई तो वहाँ पर हुआ कि जिसके पास माला नहीं है न उसको परशाद नहीं देगा तो परशाद लेने कर दिये मैं माला ली तो मैं वहाँ जबिस्टार्ट कि तो मैं महामांत्रा सुदशब से नहिन उञारान कर रही थी तो जब मैं घर आई तो फिर मैं धीरे-धीरे कुसी करने लगी माला तो हमें अच्छा लगने लगा और ज्यादा इन नेमटा प्रुपात के जब भुक रिडिंग की ना तो उससे महम को इतना ज्यादा अच्छा लगने लगा कि मतलब सोना रात को सोना उना के सब छोड़ती इतना ज्यादा इन प्रेस हो गई बहुत मतलब को अच्छा लगने लगा अच्छा तो मैंने माला मने तीन बज़े बोर में फिर उटकर करने लगी मतलब रात को चौवीस घंटे में एक एड़ घंटा सुती हैं तो निंदी नहीं आता था मैं लगता कि मतलब जल्दी से माल बढ़ने लगी तो जब फिर में अच्छा कर रही थी प्रभुजी जब किश्वानन प्रभुजी मेरे घर पर आने लगे तो वह हमें सेवा देह कर मेरे मतलब सदेह कर और खुद बोले कि दिख्छा मतलब लेने के लिए हम तयार में हो रही थी लेकिन वहीं हम जादा फोर् रुखते थे वहीं को फोर्स किये कि नहीं तो हमें लेने लगी मतलब मेरा दिख्छा हुगा और फिर वही मतलब वही सेवा भाव फिर बश्नों सेवा बगवान के पास से मिलने लगा बश्नों आपकर रुखते लगे राम और राप पर तो हम लोग जो ऐसे भटक रहते अब अब माला करने भप्ति करने में लगता है कि जो लोग नहीं कर रहा है उनका क्या होगा वो कैसे कैसे इस चीज़ से दूर है वो क्यों नहीं आ रहा है इसे अब अब यह लगता है कैसे सब को जोड़ों कहा मैं जासीक अभी तुनरशनगेर्टन यहां पर बंध है लेकिन हर संडे को संदी होता है बुक्ति स्पूशन होता है तो मैं जाती हूं अलग-अलग पूरे सहर में तो इधर हर जगे घर-घर हो गया है अब मैं दूर-दूर गाउगायों में जाती हुँ वो भी मतलब इंप्रेश होते हैं खरीदते हैं अच्छ से अभी तो फायर लॉक्टाउन के चलते बंध है यहां पर हुँ आपकी कॉंटिविशन को देख के परसनना है आपका दिख्षा लेना सार्थक हुआ जो आपके हिड़दे में यह भाव ना आए कि सच में जगत के लोग जो माला नहीं करते कि इतने दुखी है और इतने अमरिद से वह बहुत ही दूर है नमकीन चीज खा रहें तो आप जो उनको अमरिद देने का जो परियास आपका जो कॉंटिविशन जो बिभीन दूर दूर गाउं में जाकर उनको जो प्रभुपात का पुस्तक देना उनको मालाज अपने के लिए प्रुसाइब करना सच में आपका जो दिख्षा लेना यह सार्थक हुआ है तो बढ़ा माता जी स्विसे में कुछ बोलेंगे रभुजी हरे कृष्णा मैं यह बोलना चाहती हूं कि भागवान का नाम ही सत्य चेट आनंद है तो वह भागवान का नाम ही तो भगवान स्री कृष्णे प्रमात्मा से जुड़ा हुआ है तो इसे अच्छा तो संसार में और कुछ है ही नहीं तो इसलिए माला जाप संकिर्टन करने में हम लोग को बहुत आनंद आता है संसार की पोई भी बसको न थोड़ा दिर के लिए हम लोगों को आकसित करता है पिर हम लोगों वहाँ सहच जाते हैं लेकिन नाम जब संकिर्टन करने से जो आनन्द आता है वो सिद्धा भगवान से जुड़ी हुई है इसलिए हम लोगों को बहुत जादा आनन्द आता है कि भगवान खुद आनन्द चित है हदम प्रसंचित में रहते हैं आनन्द मैं है तो इसलिए हम को जैसे अपना अनुप होता है कि इसलिए हम लोगों को बहुत जादा आनन्द आता है तो जो आनंद मिलता होगा जो करते हैं उनको तो बहुत ही मिलता होगा कि इसा ही मान से जब करती हूँ चलते फिते ओफिस में या खना बनाते समयरा सोई में तो हम को सी अतना आनन्द आता है कि मैं मेरे को कुछ बहुची भाव्ये लिह मसूच हुचा है और मन अर्दम आनन्द से भरा राता है तो हमको ऐसे ही लगता है कि हमसे और भी कोई पुछा तो हमने नहीं बता सकते हैं कि अनन्द आता है लेकिन हमको ऐसा लगा कि भगवान का जब नाम ही आनन्द चित है तो इसलिए हम लगता है कि आनन्द आता है तो हमको तो यही लगता है बाकि आप तो बहुत जानते होंगे प्रभूजी उनके घर में वीभास शिष्टर के घर में जो है लडडू को पाल जी लला पहुच गए हैं अपना करमात कर रहा है लड़ू को पाल दिन के जहां वो तो अपना मिश्चित है कि लिला तो करेंगे ही उनके घर में अपना लिला स्टार्ट कर दिये हैं लड़ू को पाल अपने घरम रखी है विवा सिश्टर जा है अधिवर अधिजित अधिश्टर जी बुलिय। अधिर कितने सारे न अधिश्टर के आनम दिखे कि इसलिए अनम दिल रहे हैं अनम्यूट किजिए जैसे सुबस से उठ जाती हूँ तो पहले जो मैं पहले करती थी सभी भगवान को याद करती थी उससे थोड़ डिटैच होने में में बहुत टाइम लग रहा है क्योंकि वर्सों से मेरा प्रैक्टिस है लेकिन अब मैं जैसे भगवान का जो हमारे पास जो किताबे हैं उनको ध्यान से मैं पढ़ी हूँ पढ़ रही हूँ तो उसमें सब में जैसे देवी देवता लोग प्रार्थना करते क्रिश्न भगवान करते हैं तो वो चीछ मैं ध्यान दे रही हूँ अभी पहले नहीं देत करना है लेकिन अभी जैसे भागवतम पढ़ने के बाद कुछ कुछ चीज जो थोड़ा से भी समझ में आ रहा है उसमें यह है कि सबसे उच्छा कृष्ण भगवान है हम पहले सुचते शीव भगवान है सबसे पहले एसे सुच्छे देवों के दे महादेव ऐसे वह सुचते थे अब जैसे कि देखते हों का जो सुच्छ है तो शीव भगवान को पड़ते हैं इसे हैं अब जाकर भागवतम्ट पढ़ हैं तो सर्व सबसे आपने जो डाइग्रम बना के दिया था उसको मैं बहुत गहराई से उसका ध्यान करी हूँ बहुत गहराई से उसके बाद फिर यह जो पड़ती हुना तो दिमाग में उस टक करता है हां यह ऐसा बोले थे हां यह ऐसा है तब धीरे धीरे अभी मैं बिल्कुल बच्ची ह बहुत चोटे हैं मेरे उमर के हिसाब से लेकिन आपका जो यह है उस उस सुनके इतना अच्छा लगता है आप जो पड़ाने का आपका जो स्काइल है आप जैसे बताते कि इस असलिमें भागवतम मेरे घर आ गया इसलिए इस अच्छा लग रहा है भागवतम ही है जो मेरे मिस्टर बोलते हैं अब बंदगर बिचार ठक जाएंगे क्रिष्न बात्मान ऐसे बोलते हैं आपके घर में काम में हाथ नहीं बटाते थे अब मुझे अभी आपके लिए टाइम देना पड़ रहा है तो मेरे लिए बहुत कुछ हेल्प कर रहे हैं मैंने कहा ना आपको कि अभी मुझे मेरे घर में भी भू सर तीछ हो रहा है अब बताउगे ऑसको बताने से सिम तो कम नहीं हो जाए लेगिन अच्छा लग रहें बहुत अच्छा लग रहे है है उस उसको उसको शब्राव में उसक्ड में कर सकते हैं प्रभुजी बोलेंगे आपके जब के विसे में कुछ उनको पहले की से आनम मिला था प्रभुजी प्रभुजी जब के वारे में तो प्रभुजी मैंने लिख रखा है क्या क्या फायते हुए थे मैं पता रहा हूँ प्रभुजी बहुत सारी चीजें जैसे सब्सक्राइब और दूसरों की दूसरों के दुख को सहन ना कर पाना जैसा कि अवी बताया कैसे दूसरे लोगों को देखते हैं कि वह अवी भसे हुए है तो कितना दुख होता है यह जैसा अभी आपने भदा नमकीन खा रहा है इनको अमरित का ज्यानी नहीं है फिर अपने दुस्य पे भी काबू कर सकते हैं कर पा रहे हैं पहले ऐसा नहीं होता था पते नहीं चलता रहा गंदगी का पते नहीं चलता रहा जब आरे कृष्ण महामंत की एचे तो दरपन मारजरन जाडू लगने लगा पहले पते नहीं चलता है हमारे अंदर यह यह भी गड़बड़ी आ है और संतुष्टी मिलने लगी और इसके बाद माइंड भी काफी चंचल नहीं रहता है एक इस्थिर रहता है माइंड मन इसके बाद हम इंद्रियों को भी कंट्रोल कर सकते हैं अब जैसे अब इच्छा नहीं होती कि कोई जैसे पहले बहुत इच्छा होती थी कि यार मेगी खाते हैं कुछ आज भी देखते हैं जो लोग फसे हुए हैं बहुत इकता में वह कुछ खाने के लिए दूर-दूर तक जाते हैं गाडियों से वह फलाने होटल और उदर जा जागे खाते हैं पता नहीं क्या-क्या चीजे सी फूड कहीं कुछ पीजा बर्गर मंगा मंगा लेकिन अब वह इंद्रियों पर कंट्रोल आ चुका है मतलब आब हमें नहीं लगता आप तो बलकि हम यह भी लगता है कि यह क्यों अनर्थ की चीजें जो किसका कोई अर्थ न मदद करनी है तो रिस्पॉंसिबिल्टी भी आई है संभाव आया है अब हम पेड़ और जानवरों तख को मतलब उस नजर से देखते हैं कि हां यार यह भी बद जीवात्मा हैं जो फसे हुए है इन सरीरों में और इसके बाद टॉलरेंस आया है फेट फुलने श्रद्धा जाके वहां अपना इतना पैसा भी दो और गंटे दो गंटे बैठके टाइम बरबाद करो इतने में तो हम यहां पर बहुत कुछ कर सकते हैं तो यह सब चीजें भी है लीडर्शिप है प्रवाव भी बढ़ जाता है अब जब हम कहते हैं किसी को तो घ्रदै से कहते हैं और वो उसको मतलब उसे उसके दिल को छूता भी है उसका प्रवाव दिखता है जैसे अभी मैं एक भक्त है वो उन्हें जोड़ा है एक दूसरे ग्रुप में तो उनसे अभी मैं बात कर रहा था तो वह कहें कि मैं भगवगवीता लेने को सोच रहा हूं सोच रहा हूं लेकिन अब आपने फोन करके बात कर लिया तो अब मुझे और उससे एक वह मिला है कि हाँ अब तो मैं लेई लूंगा जल से जल तो इस तरीके से मतलब और बहुत सारी कीजिए हैं कंप्लीट इंडिपेंडेंस हाया है कि अब हमें भगवान पर आसक रहना है हम बहुत ज्यादा कौसालता दक्षिता चतुरता तेजी फुरतीलापन यह सब आया है बहुत ज् पानती सरलता सश्टाचार नेकी द्रिया दरी सुझ भूज और इसी प्रकासर दोगी यही सवे मतलब देखिए जब का इतना प्रभाव इतना कुछ व्यक्तित्य को में जाता है तो इसी लिए हम सब जो जब प्राप्त किये मतलब चैतना वाह प्रणों की किरपा से प्रुपाद की किरपा से जो हम सब को जो हरी नाम की माला मिले सच में इतने जन्मों के सभाग्य का परिपक कपल है और अल्टिमेटली जो साधू संग मिलना बहुत कथी जह हम लोगों को एब्री डेट तीन-चार घंटा मतलब धाय तीन घंटा जो भागवान क्रिश्न की कथा जो हम लोग चर्चा कर रहे है यह सच में कितनी सभाग्य की बात तो कि कि गीता मताजी को में बोले थे कि माताजी आभागवान ले लिए जिए जी ले लिया और मैं खुदी सचा कि भागवान तो दे रे थी वरी तो क्यों नहीं प्रेक्टिकली हरी नाम भी दे देते हैं तुम्हें अपनी मन से गिप्ट के रूप में हरी नाम भेज दिये अभी माता जी कितना आनंदी थे उनके चेहरे में देखी पूरा परफुल लिए कि जाओ दो उनको आगे बढ़ाओ उनकी मर्जी तो यहां पर सभी हमारे उपस्ती जितने सारे भग तक अने लगवग सभी परचा रहे जैसे कोमन डाली पर भू भागवत कता जोइन कर रहे लेकि लोगों को मतलब जूड़ भी रहे हमारे राकेश राई पर भू हमारे इस कत को सरबन कर रहे लोगों को जूड़ भी रहे जैसे आसिस प्रभुजी अंसुमान प्रभुजी तो इसी लिए हम सब का भी के कर्तप जिसे माता जी घिता माता जी जब आप जब क्या पीसने लोग इसके इतने बड़े लेखादिकार थे तो आपके कॉंटेक्ट में भी लग प्रभुजी तो बोले थे कि सब कुटा आकर जो कासी चला जाएगा यहां पतल कॉंट चाठेगा लोगों को बोल दी हमने लेकिन इस एक जन्ने भी हां नहीं बुला अभी हमाई पसमय नहीं है अभी तो बहुत काम करना है अभी बहुत काम करना है प्रभुजी ने बताय थे ना वूंट की कहानी वही है उसलिए जश्ट परियास करते जाना है कंटिनियू कोई कोन आएगा जैसे चैतना चरता में वर्णन है ना कि ब्रह्मान्द भरमित्य कोन भाज्गमान चीत गुरु कृष्ण परसादे पाई भक्ति लोता भी मतलब पूरे ब्रह्मान्द भर्में बहुत सारे अंगिन जीवात्माई भर्मन कर रहे तो जब जीवान्द भरमित्य कोन भाज्गमान जी उसका स्वभागमन चाहिए पुरु जीवन का जैसे हम लोग कितना परियास करते अंसुमान पर्वर आसीस पर्भुजी का चली अंसुमान पर्भु हमारे जीचे आए आसीष प्रहु कर रहेगा प्रहु जीए प्रहु जुड़ लोग को आपरेंट नहीं करने हैं तो हम आसीष प्रहु से रिक्वेस्ट करेंगे बनाएंगे कि रोज 2-4 तो जुड़ते हैं लेकिन उनको आपरेंट करने देखते हैं प्रिजर दिखाई पड़ता है वह लिखाता है वाइफाई ओन करी नहीं पाते हैं और अभी करोना काल में हम लोग जाके घर में नहीं पता पा रहा है हम लोग का वित्वास अधी हो गया है च्छोटा वीडियो बना के आज डाल देता हूं और प्रभुजी जैसे हम काम करते हैं कुछ टाटा एया में उसका ऐसे ही डालता है कैसे खुलना उसका यह दबाए इसके वाद यह दब प्रभुजी के लिए तीन बार हुरी बोला जाए जरूर आज अंग्सुमान प्रभु क्या-क्या मिस किये वह थोड़ा सा उनको पस्चातब दे रहा हूं अंग्सुमान प्रभु देखिए हम लोग इतना सारा परुपा दिये दिल्न साथ्चातप प्रुपात हैं यह सकता करे याजॡ़ा करने दिल्ली इतनी सारी जशल्चा परभु परुपात वह साब एकत्टा करके आज का क्लास प्रेजेंटेंटर क्या को तो इसलिए लिए लिए यह पताही आपका सभावक नहीं है याबizers हो ँदो और सारे पता नहीं या भगवान की लिला है आई डोट नहीं प्रभू अपीस में हैं जिसकान से पूरा मतलब हम चाहिए पूरा अटेंटेबली सुन नहीं पाएंगे में बात हो ही है वही इक प्रॉलम हो जा रहा है चलिए और यह तो अब तक रहेगा तिन चार दिन और रहेगा हमको लगता है तक तो नहीं लोग को अल्टिमेटली स्लब प्रहुपाद हमारे आचार्ज है क्योंकि हम लोग इस जाए का एक एक मेरक और वह भी अंधार असिलब प्रहुपादी हम लोग को इस कुए से उठाकर भगवद दाम ले जाएंगे तिसलिए हम लोग उसी चीज़ का एब्रीडे दो तिन घंटा डिसकास करते हैं और यही हमारे मनुष्य जीवन का लक्ष्य है कि नहीं तो वह जो कुट्टे विल्ली के तरह जो परूपाद उजारन दी कुट्टे विल्ली के तरह आए-खाए स अब थोड़ा भक्ति करो गिरियस्त जीओन में फसे हो अगले बार करना परूपाद एकिसी बादेश नहीं देता परूपाद गिरियस्त को भी सेम ओडर करता था सन्यासियों को भी सेम जीवीशियों के भी सेम डाइड बोलते हैं आसकेल धूरत कहीं करने के लिए आए-डा इसलिए पुरूपाद लात मार मार के मार मार के हम लोग को सीधा कर रहे हैं ताकि हम लोग जब करें मंगल अर्प उठे भागोत करें कि यह सब तो हमारे फाइदे के लिए इसाने कि पूरूपा का कुछ भौट में जाएगा इसको अनुन में कुछ जन संक्रा बढ़ जाए दूसरों को भी सार्थक कराना है इसलिए महाप्रभू कहते है कि भारत ढोनीते मनुश्य जन्मा होय जार जन्मा सार्थक करी ख्रण पड़ा उपको कर ना है उसके बसात सब्सक्रा भी मंगल पिधिता माताजी हम सुच रहे हैं कि इसको को कौनी नहीं करते बोले कि हम बहु तो आज कर हम फोन किसी को नहीं करते हैं तो आज कर तो नहीं करते हैं तो आप लोग भी आई है नहीं करते हैं अच्छह लोगों का इस इस कथा में एक सी बोलते हैं अपका वाक्त बनने के बाद वह दोस्त बन जाता है और जीतना आपका दोस्त है ना वहते हैं ऐसे परभुपाद बोले कि उदारन दिया पलाद महराज का पलाद महराज जब से भक्ति का सुरू किया उनका पीता साक्षा थिरन नका सिपुन का दुश्वन बन गया इस तरोर भी देखा जाता है संक्सार में तो खेर हम लोग को इसे चलना है अपने जीवन को सार्थत करना और सब्सें बढ़ी बात इसक्वन की टियसे लेटी यह की इसकुन जोहन ब्रोड माइंड स्कुन शॉyuड्श की विप्रोड माइंडर ज्मेंस रीवां शात्र नहीं करना दो सिल परूपाद क्या कि अभटा ceased 20 2019 अभण कि अपड़्यू को सास्तर को पकड़ के अपने जीवन को आगे बाराना है लोग तीलग कर रहे की नहीं माला जोला ले रहे के नहीं कर वो कथा में जोएंड कि है कि दो दिन अगर कथा सुने उनको कुछ कुछ तो सायद अगर उनका हेड़दय में भक्ति आ गया है इस समझ में एक बार कुछ भक्त अन्षिल प्रहुपाद से मिलने आये निवार के बोले कि प्रहुपाद हम सब बहुत भागवान है कि प्रहुपाद सुभा परबचन दिया था कि दो जूर कमिंग पिंग कृष्णा कॉं हम ने खुद आपको सुकृति दिया हम तो खुद आपको पुन्न किया सुकृति दिया सभागवन बनाया आप लोग के पास कहां भाग गयता कृष्णा भक्ति में आने का तो इससे हम लोग को एक चीज पता चलना चाहिए कि हम लोग जो इस स्टेज में आये है प्रहुपा अल्डेडे बनाके गए है उसी का बदोलत हम सबको उत्तराधिकारी के रूपने मिलगा ये चीज समझना है ये चीज गुरु महाराज के क्लास में में सर्वन किया था है एक बार मेरे गुरु महाराज में पुने में क्लास दे रहे थे तो कुछ भक्त गन इसे परस्ना किये कि उसमें क्लास में हम लोग भुत काल में मतलक किछले जीबन में बहुत ही भक्त किये थे जिसके काराण ऐसा प्राप्थ हुआ है हमारे लिए बनाके रखे है ये गुड़ girls बनाके रखे है ये बनाके रखे Representatives मतलब बनाकर ये जिसके कारण हम लोग उस प्लेट्रम आप आए दरवाज हमारे पास क्या जगता है बोलते थे कि 64 माला जप नहीं करेंगे तो आपको गोडियों मट में इस्थानी लेंगे तो मतलब उपद्यसामेरित में प्रभुपाद लिखते हैं कि जब तक कोई 64 माला जप न करें तब तक वो पतित है तो इसका मतलब हम सब फॉलड आउन हम लोग पतित है कि यंलके लोग 64 माला जबसे ही प्रभुपाद संतुष्ट कौन क काम भी करना करने का सवभ yarn मिलता है वागवत कता सुनने का भी जब करने का भी वगतों का संक जब करने का सब करने तो आरदिके लीग सब्सक्राइब करेंगे तो तुम पतित हो आप पतित आत्मा लेकिन प्रभुपाद ने किया कि 64 से 32 32 से सोलो तो हम लोग सोलो में कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करेंगे तो इसलिए अल्टिमेटली हमारे जो होना चाहिए कि हम सब को इतना कुछ भक्ति करने का जो फैसलिटी मिल रहा है इसको जिसे सोसाइटी दिया कि इतना सुंदर सुंदर मंदिर दिया जिसमें भगवान के विग्र की रोज सनान करवाते हैं उनको नय जिसमें कोई किसी के परती बेर नहीं है चाहिए वो इंडियन हो रासियन हो मायापूर में सभी भाई मित्रता भाई चारा के रुप में रहता है इसा नहीं सचाहिए जिए चाहिनीज डिवोटीज आई डॉन्ट अकूर्ट नहीं कि ऐसा नहीं मायापूर मतलब इसकोन सच में परुपाद ने क्या दिया भक्ति विका स्वामी महाराजी सविसाय में एक सीज भोड़ते हैं कि सारे संसार की जो पूरे पिर्थिवी का सामराज जगर एक तोलने में तोल दिया जाए और परुपाद का जो पुस्ता के दूसर तो मतलब तोलने में जो हम लोग वजन करते हैं तो फिर भी जो कॉंप्यार के दिश्टी कुन शेकर देखा जाए तो प्रहुपात का जो जो उनके उस्तक में जो है उनके पूरे प्रतिवी का पूरा समराज्य मिलकर भी उसके कूंपएर उनके तुलना में नहीं आसकता है कि तो खीज और गिप्ट और उपःड़ को मिला है तो सच में हम सब कितने अधे प्रहुपात की किर्पा से सवाग्य सालिया रात रात रख जागरेन करके लिखे हैं हमने येस तो इसलिए हमारे बढ़ा होते थे जैसे सुरदुनी माता जी बता रहे थे जब मुझे नहीं-नहीं माला मिली तो मैं भी तो यहां पर जितने सारे वक्त करने सब है जाए अन्सुमान पर्भु हो या विस्वनात मंडल पर्भु जी यहां पर सभी तपक्स है यह माता जी आयके आया थे असाम से मुक्छलमंतर दूंपंतर सब्सक्राइब कहuben गास Cash assessments के लिए हमारे मायापूर मंदेर इसमन मंदेर एक साल है कद उनको थोड़ा वहन बहुत किलिए दो मिलिट या गयाता कि मरभा भागवधन क्लास चल रहा ता मंदिर में तो ऻोटा दो मिलड़ या था तुन्हों ने एक वाट जो बोला कि जो जो भी कृष्णा से जूड़ जाता है वो सभी एक एक महान महान आत्माई हो जाती है यह वो लोग को देखने को मिलता है यह पर उपस से जितने सारे भक्त गण सब पर तेका जीवन को देखेंगे ना तो हम लोग को एक सुद्ध बड़ नजराएग। प्रभुजी उनका भी बिनम्रता देखिए कि पर्भुजी विस्वनत मंडल पर्भु तो कितना आगे निकल गए हम तो ही पर रहेगे ना मला मिला ना तिलक मिले ना तो यह बिनम्रता कहां से आता है यही हो तक सुद्धवक्ति को प्रदाब अंदर में कृष्ण के परती सच प्रेम रहने से इसी बात निकलता है जिसे विस्वनत पर्भुजी क्या बोले पता नहीं प्रभुजी भगवान अंको ले जाएंगे कि नहीं हो सकता है मर जाएंगे यह पर कोई मुझे पानी देने के लिए यह जो बिनम्रता आँखों से आशू आगया प्रभुजी का ति लेकिन जब मैं भौपाल जोयन किया इसकॉन जोयन किया और मैं एक आदस्टी पालंद करना शुरू किया मेरे परभाव से पूरा घर अभी सुद्ध साथ्ति करने लेकिन तो आल्टिमटली एक एक आत्मा को देखेंगे यहां पर उकस्तित यहां पर कोमन डाली पर हुई ज जब कि उनका गुरुदेव कोई दूसरा है वांगलादिस का लेकिन फिर भी जब कि वो सही पत्थ को पकड़ पाए उसको पता है कि इसकोन एक सही पत्थ है जिसके मादम से लोग भगवत दम जा सकते कि कि यहां पर आचार विचार संघीता सब कुछ परफेक्ट है किसे ख दूसरा आज की कथा को एक पर दिराम देते हैं या किसी भक्त को कुछ बोलना है कुछ परसना है कॉमेंट है तो इस पर हम लोगे रम जोंगे नहीं हुता है विश्वनात मंदल परभू औरे किस्ट परभू हो और परेख थेट है कि असे पर गुजी इस पर गुजी का डबल डबल कि आख गुजा नेक्ट नि में बारे बारे विश्वा तो राखेश पर गुजी हम लोग यह पर विराम देते हैं आज़की का था को प्रभुपाज आपने कहा कि समुद्र पार प्रभुपाद जी गए तो समुद्र पार नहीं गया अगर जो सनातन धर्म का किसी ने पुरे बिश्व में प्रचार किया और लोगों को हिंदू नहीं सनातनी बनाया तो मैक्सिमम रस्पूरे वर्ल्ड में तो सनातनी थे नहीं तो जितने क्रिश्चन से हमको लगता है करीब करीब पंद्रा से बीस करोर लोगों को उन्होंने सनातनी बना दिया अभी हम लोग माया पुर्ग इवाज सिष्टर गई थी नंद की सोरी सिष्टर गई थी तो एक पाकिस्तान से आदमी आये थे वह वह बचारे नहीं बोल पा रहे थे और तो भी नहीं वहां सामें लेकिन उन्ह चाहिए पुस्तनातन का धर्म जो है अ हरी बोल हरे घृष्ण परज़िए प्रश्वास्त किया जाहें वह की सख्वाइब के स्थिती का रहे थे लेकिन उन्होंने जो है दिखा अर्क कर कर लोगों को रास्ता दिखा है जिन्द की जीने की सब लोग लगता है कि असी साल के उम्र में जो है हमें साब प्रसंचीत रहते हैं कौन वाले सभी लोगों को देखते हैं कि बला प्रसंद रहते हैं लोग किसी उम्र में हो चाहे कि लगता है तो प्रसंद चित्ता अपने खुद आयती है लेकिन लेकिन अंग्समान प्रभुजी क्यों पर सन्नचीत नहीं डेखता आप लोगों को पता है कारण नहीं प्रसंचीत रहते हैं वह उनको बहुत कम उम्र में कम तिलक लगाने का भाग की मिल गया है हम लोगों समझते हैं कि बहुत लाश्ट में जो है तो भागे साली है देखते हैं तिलक उनके लाट पर रहता है प्रभुजी लेकिन किसी का मैंने मजबूरी से किसी का नंग्समान प्रभु इतना मतलब वह उसके चेहरे में परसनता इसली नहीं है और भुजी कथा को अक् माया है ना स्मृति नहीं रह पाते वह चली हैंडेट परसन उसको सुनना चाहते लेकिन जब नहीं सुनते हूं को दूख होता है जिसके करें उसको टेंसे ने क्या मैंसिंग मिला दिमाग जो रिकोर्डी नहीं हो रहा आच्छी तरह इसके कारण पर हुजी चिंतित रहता है इसका मतलब देखने से सर्वन करते ना हम सबसे ज़्यादा दिमाग लगा के सर्वन करते एक और माता जी नहीं आ रही है को और माता जी आती थी वह भी जख रहे हैं भी दो तिन सी से जो है नहीं है उनको घर में कुछ प्रॉल्म है उनको जिस कारण से जो है ना तो सदीन कर पार कुछ क्लास वगएर का प्रॉल्म बचलों का स्कूल स्टाट हो गया है और उनको साथ घर शिप्ट करना है दो तिन प्रॉलम उसके साथ चल रहा है तो ऐसे आप लोंग फोन करके पूछ सकते हैं वह वाटसप गूरूप से जूड़ी हुए है तो हम पूछेंगे बैतर होगा कि आप लोंग पूछ लए यह फोन करके क्या हर्म तो उनसके बच्छ अब लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है इसको हम बड़ी मिस कर रहे हैं क्योंकि सब साथ ऑनलाइन एक साथ एक अत्रित सुनना उसमें अलग आनंद है और फिर यूटूब में सुनना बहुत अलग हो जाता है और प्रभुजी जो बोले कि हम बहुत ध्यान पुर्वग मनें इच्छा करता है कि ध्यान से सुने लेकिन जैसे राकेश प्रभु बोले कली का जो प्रभाब है हम लोग में कभी-कभी इतना ह लेकिन नहीं हो पाता है जिसकारण से जो है थोड़ा सा उसका प्रभाव रहता है लेकिन कोशिश करेंगे जल से जल आप लोग से जुड़ने के लिए और जो है फिर एक साथ सब्सरवन करेंगे जगनाद प्रभुजी के स्रीमुक्स से भागवत कर था देखते हैं का वो भ अब आप से आपका जो राधामादव किर्तन परभुपात किर्तन हरेकिश्न महामंतर किर्तन को मिस करते हैं कि परभुजी स्टाटिंग में अंग्सवान परभु गाते थे लेकिन आज कल आज पर भुको धून धून के बोलना पड़ता है राकेस पर आप गाएंगे ठीकि क आप आज गाह देजिए मतलब फिर भी अच्छा से चल रहा ऐसा कुछ नहीं है मतलब लेकिन फिर भी किर्टन भागवान के किर्टन आप जैसे भाव से किजिए तो वह उनको लगता हुई जाता है कर रहे हैं कि वर्किंग आवार यह लोगड़न के बाद बड़ी दिन के बाद ऑफिस को लगता अब अभी करना पर रहा है क्योंकि सब बहुत अपना घर चले गिया है और प्रिंसिपल जह जो लोग आगल बगले आमने शर्मने वह लोग को बुला के पूरा काम परारा करना पड़ता है लेकिन ठीक है तीन बज़े के ठीक है फिर्स्ट आप सब काम कर सकता है कुछ दिन बाद में पढ़ाते हैं आप क्या इंस्टक्टर रहे हैं अच्छा चलाते हैं प्रभूजी हम लोग ने मिलके एक बीट कोलेज है कहां पर बुले तो वह का रोश्टिल सिटी में जो है अच्छा है अच्छा होगी अगर जो अच्छा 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 मेरे फ्रेंड है उसका उसका फादर-इन-लौ का चांस तरब जो है बीट कालेज जो है एक बुकारो सिटी प्लेस के अंदर है अच्छा आपका अंदर में अच्छा प्रश्टी मिल खोले हैं उसको अच्छा प्रभू जा रहा है यह सब बात करने से पहले सुचना है कि यूट्यूब में जा रहा है यह मेरा विभीन वेबसाइट में जाएगा यह सकती दिए है करें कृष्णा हो माइक बना रहा है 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 आससपर हो करें करें कि अ कि करेंगे शचार वर्म जी क्या कुछ समय स्था तो चली हम लोग नुगी पर कथा को ब्रहां देते हैं शीज़ें आप आएंगे पर्वजी ए चलिए समय हो भी हमारा बंचा कल्पतरुभःष्य कृपा ように EVABACHA PATI TA NANG PADA NAMO VASHNOVAYAPHA NAMO NAMO Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama, Ram Jai Gantara Sirmad Bhagwat Mahapurana की जगत गुरुशिला प्रमाद की जए समवेत गोर भक्त बिंद की जए अनंत कोटी वाष्ण भक्त बिंद की जए निताय गोर प्रमानंदे हरी हरी जगनात दास प्रभू के दोनों प्राणियों की जगनात दुत दास दांकी जए